Hello everyone, welcome to ExamQuest. मेरा नाम है अनीश मोहन। ये आपकी Current Affairs Marathon Revision का पार्ट टू है। चलिए अब आगे के टॉपिक्स को चालू करते हैं। चालू करने से पहले एक करेक्शन है। क्रूड ऑयल की जब डिस्टिलेशन होती है तो ये सारे के सारे प्रोडक्ट्स हमें मिलते हैं, लेकिन ये जो प्रोडक्ट्स की अरेंजमेंट है इसमें डेंसिटी नीचे जाते जाते डिक्रीज नहीं हो रही, डेंसिटी इंक्रीज हो रही है। यानी कि जो नीचे का प्रोडक्ट है वो ज़्यादा डेंस है एज कंपेयर टू ऊपर का प्रोडक्ट। तो इसका मतलब ये है कि डीजल ज़्यादा डेंस होता है as compare to kerosene, kerosene ज़्यादा डेंस होता है as compare to petrol, petrol ज़्यादा डेंस होता है as compare to propane and butane जो कि एलपीजी के अंदर यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो इस तरह से आपको याद रखना, मैं आपको पिछले लेक्चर के अंदर थोड़ा सा गलत बता गया। ठीक है, चलिए अब आगे के टॉपिक्स चालू करते हैं। इसमें आप ये वाली चीज़ बिल्कुल पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। देखो अब कुछ आपको लोकसभा के और राज्यसभा के रूल्स देखने हैं। लोकसभा के अंदर अगर कोई मेंबर गड़बड़ कर रहा होता है तो उसको सस्पेंड किया जा सकता है। ठीक है, तो अलग अलग रूल्स में उसको सस्पेंड करेंगे। ठीक है, पहले लोकसभा के पढ़ते हैं फिर राज्यसभा देखेंगे। देखो रूल 373 में ये लिखा हुआ है कि अगर कोई मेंबर कोई डिसऑर्डरली बिहेव कर रहा है तो स्पीकर अगर चाहे तो उसको डायरेक्ट कर सकता है कि आप लोकसभा से विड्रॉ कर लीजिए। और ये जो विड्रॉल होगी, ये जो सस्पेंशन है, ये एक दिन की होती है, यानी कि सिर्फ उसी सिटिंग से उसको विड्रॉ करने के लिए बोला जाता है। रूल 373 कौन कहता है? स्पीकर के पास ये पावर है, स्पीकर उसको डायरेक्ट कर सकता है कि इस सिटिंग में अब तुम नहीं बैठोगे क्योंकि तुम ग्रॉस डिसऑर्डरली बिहेव कर रहे हो। 374 के अंदर क्या होता है, अगर कोई मेंबर चेयर की अथॉरिटी को डिसरिगार्ड कर रहा होता है या फिर हाउस के बिजनेस को ऑब्स्ट्रक्ट कर रहा होता है तो हाउस के अंदर एक मोशन लाया जाता है, उस मोशन के थ्रू उस मेंबर को सस्पेंड किया जा सकता है। हाउस अगर चाहे तो उसके सस्पेंशन को टर्मिनेट भी कर सकता है। ये जो सस्पेंशन होता है ये कितने समय का होता है? ये पूरे सेशन के लिए होता है, सिटिंग के लिए नहीं, पूरे सेशन के लिए होता है। हाउस अगर चाहे तो बीच में सस्पेंड कर सकता है। तो इसका प्रोसेस कैसे चालू होता है? स्पीकर अगर कोई मेंबर चेयर की अथॉरिटी का डिसरिगार्ड करेगा या हाउस के बिजनेस को ऑब्स्ट्रक्ट करेगा तो स्पीकर उस मेंबर के उस मेंबर को नेम करेगा, नेम करने के बाद ये मोशन आता है। ठीक है, 374 ए क्या कहता है? 374 ए के अंदर अगर स्पीकर ने किसी मेंबर को नेम कर दिया, 374 ए के अंदर अगर स्पीकर ने किसी मेंबर को नेम कर दिया तो वो मेंबर पाँच दिन के लिए ऑटोमेटिकली सस्पेंड हो जाता है। ठीक है, और ये 374 ए के अंदर स्पीकर कब सस्पेंड कर सकता है? जब वो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा वायलेशन कर रहा हो, वायलेशन कर रहा हो हाउस के रूल्स की, या फिर बहुत ज़्यादा डिसऑर्डर उसने क्रिएट कर दिया हो, उस केस में ये किया जा सकता है, स्पीकर ये काम कर सकता है, ऑटोमेटिकली सस्पेंड हो जाएगा। अब राज्यसभा की बात की जाए तो जैसा आपका रूल नंबर 373 था वैसा ही राज्यसभा में रूल नंबर 255 है। जैसा आपका रूल नंबर 374 था वैसा राज्यसभा के अंदर रूल नंबर 256 होता है। ठीक है, बस स्पीकर की जगह वहाँ पे चेयरमैन आप सब्सटीट्यूट कर देंगे। जो भी सस्पेंडेड मेंबर है वो पैनल की मीटिंग्स को भी अटेंड नहीं कर सकता।
आर्टिकल 122 कहता है कि जो कोर्ट है वो पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग्स के अंदर इंटरवीन नहीं कर सकते। तो अगर कोई मेंबर सस्पेंड हुआ है तो वो भी पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग है, तो उसके अंदर भी कोर्ट इंटरवीन नहीं कर सकता, ठीक है। लेकिन महाराजा लेजिस्लेटिव असेंबली केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने इंटरवीन किया था, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने इंटरवीन किया था, लेकिन आप सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन ही फॉलो करेंगे, ठीक है। ये सिर्फ लिखा हुआ है इसलिए मैंने आपको बता दिया, अदरवाइज आर्टिकल 122 में लिखा है वही आप करेक्ट मान के चलेंगे कि कोर्ट इंटरवीन नहीं कर सकता, ठीक है। सेवनटीन्थ लोकसभा अपने लोएस्ट फंक्शनिंग पे थी, 20 से भी कम बिल पास हुए हैं, आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ऑर्डिनेंस बहुत ज़्यादा पास किए जा रहे हैं तो वो भी आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आर्टिकल 123 आपको याद करना है। अब रेमिटांसेस की बात करते हैं। इंडिया के अंदर दुनिया में सबसे ज़्यादा रेमिटांस आता है और ये रेमिटांस ग्रो कर रहा है 26% की स्पीड से, ठीक है। इंडिया में फाइनेंशियल ईयर 23 में 112.5 बिलियन डॉलर्स के रेमिटांस आया था, जो कि 26% ज़्यादा है। दूसरा आप याद रखेंगे कि किन देशों से इंडिया के पास सबसे ज़्यादा रेमिटांस आता है, तो सबसे ज़्यादा यूएस से आता है, फिर यूएई से आता है, फिर UK, Singapore and Saudi Arabia. तो इसके अंदर U three S two U three S two है, सबसे पहले यूएस है, फिर यूएई है, फिर यूके है, फिर सिंगापुर एंड सऊदी अरेबिया। आप कंफ्यूजन में पहले यूएई मार्क करके आएंगे तो याद रखिए पहले यूएस फिर यूएई है, ठीक। वर्ल्ड बैंक ने एक रिपोर्ट रिलीज की थी जिसका नाम है माइग्रेशन एंड डेवलपमेंट ब्रीफ, ठीक है। अब उसके बाद आपकी लिबरलाइज्ड रेमिटांस स्कीम ये न्यूज़ के अंदर थी। उससे पहले दो टर्म्स देखेंगे, एक है tax collected at source and दूसरा है टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स। तो इसके अंदर देख लीजिए, मान लीजिए ए एक बायर है और बी एक सेलर है। बी कोई सामान बेच रहा है और ए जो है उस सामान को परचेज कर रहा है, तो बी आइटम देगा, बदले में ए जो है वो पैसा देगा। मान लीजिए इस आइटम के ऊपर गवर्नमेंट ने एक टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स भी लगा रखा है, तो बी ने जो आइटम बेच, बेचा था वो मान लेते हैं सौ रुपये का है, तो ए सौ रुपये बी को देगा, ए सौ रुपये बी को देगा, लेकिन इस आइटम के ऊपर टीसीएस भी लगेगा। तो जब टीसीएस लगता है तो सेलर को सेलर को जब वो अपना सामान बेचेगा, जब उसको पैसे मिलेंगे तो सेलर उस पैसे के साथ साथ टीसीएस भी कलेक्ट करता है। तो टीसीएस को कौन कलेक्ट करता है? टीसीएस को सेलर कलेक्ट करता है। तो ये सामान मान लीजिए उसने सौ रुपये का बेचना था, तो वो सौ रुपये का तो सामान बेच देगा, बदले में सौ रुपये का सामान बेच देगा और उसके साथ साथ दस रुपये का टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स भी लगा लेगा। तो सेलर एक सौ दस रुपये लेगा बायर से और इसमें से दस रुपये वो गवर्नमेंट को दे देगा, सौ रुपये अपने पास रख लेगा। तो जब भी टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स होता है तो सेलर सेलर उसके ऊपर टैक्स लगा के वो कलेक्ट कर लेता है पैसे को। जब टीडीएस होता है तो उस केस में क्या होता है, बायर बायर उस टैक्स की अमाउंट को डिडक्ट कर लेता है और उस अमाउंट को गवर्नमेंट के पास जमा करा देता है। फॉर एग्जांपल मान लीजिए बायर ने सेलर से कोई सामान खरीदा, ये जो सामान है ये दस रुपये, ये सौ रुपये का था, ठीक है, और इस सामान के ऊपर दस रुपये का मान लेते हैं टीडीएस कटना होता है। तो बायर क्या करेगा, बायर नब्बे रुपये सेलर को दे देगा, नब्बे रुपये सेलर को दे देगा, दस रुपये ये अपने पास रखेगा और इन दस रुपयों को ये गवर्नमेंट के पास जमा कर देगा। तो जब भी टीडीएस होता है तो टीडीएस बायर डिडक्ट कर लेता है और फिर गवर्नमेंट को देता है। टीसीएस में सेलर सेलर कलेक्ट करेगा, बायर के अंदर बाय सॉरी टीसीएस के अंदर जो सेलर है वो टैक्स को कलेक्ट कर लेता है और फिर गवर्नमेंट को दे देता है। टीडीएस के अंदर बायर पैसे को डिडक्ट कर लेता है और फिर गवर्नमेंट को दे देता है। ये आपको याद रखना है। अभी न्यूज़ के अंदर इसलिए था क्योंकि लिबरलाइज्ड रेमिटांस स्कीम के अंदर, लिबरलाइज्ड रेमिटांस स्कीम के अंदर जो इंडियंस हैं वो दो लाख पचास हज़ार, दो लाख पचास हज़ार डॉलर तक पर ईयर बाहर भेज सकते हैं, पर ईयर बाहर भेज सकते हैं कैपिटल अकाउंट में। कैपिटल अकाउंट में जल्दी से मेरे को ये बता दीजिए, इंडिया के अंदर करंट अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी अलाउड है या नहीं, कैपिटल अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी अलाउड है या नहीं, ठीक है। लिबरलाइज्ड रेमिटांस स्कीम के अंदर इंडियंस जो हैं वो इंडिया से पैसे को बाहर भेज सकते हैं फॉरेन कंट्री के अंदर कैपिटल अकाउंट में। कितने भेज सकते हैं? ढाई लाख डॉलर तक वो एक साल के अंदर भेज सकते हैं। अब ये जो लिबरलाइज्ड रेमिटांस स्कीम है इसके अंदर गवर्नमेंट ने क्या कहा है? गवर्नमेंट ने कहा है कि अगर कोई सात लाख रुपए तक की रेमिटांस कर रहा है, इंडिया से बाहर भेज रहा है, तो इसके ऊपर कोई टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स नहीं लगने वाला, ठीक है, कोई टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स नहीं लगने वाला। लेकिन अगर इंडियन लिबरलाइज्ड रेमिटांस स्कीम के अंदर सात लाख रुपए से ज़्यादा, सात लाख रुपए से ज़्यादा बाहर भेज रहा है तो इसके ऊपर बीस परसेंट का टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स लगेगा, बीस परसेंट का। पहले ये केवल पाँच परसेंट का होता था, इसको इंक्रीज करके अब बीस परसेंट का कर दिया गया है, ठीक है। लेकिन अगर कोई ट्रैवल करने के लिए जा रहा है, टूर पैकेज खरीदा है किसी इंसान ने और वो बाहर के देश के अंदर मौज मस्ती मारने के लिए जा रहा है, तो उसके ऊपर ये सात लाख रुपए का जो लिमिट है वो नहीं लगेगी। वो कितने का भी टूर पैकेज खरीदेगा उसका दस, उसका बीस percent tax collected at source होगा ही होगा, ठीक है। अगर कोई पैसा भेजा जा रहा है फॉर एजुकेशन पर्पस, मान लीजिए कि किसी का बच्चा बाहर पढ़ता है और वो अपने बच्चे की एजुकेशन पर्पस के लिए पैसा बाहर भेज रहा है कैपिटल अकाउंट में, या फिर किसी की मेडिकल ट्रीटमेंट बाहर हो रही है और फिर कैपिटल अकाउंट में पैसा भेजा जा रहा है, तो इसके ऊपर आपका ये जो बीस परसेंट का टीसीएस है ये नहीं लगेगा। तो टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स आपने देख लिया, ये सेल पे लगता है और इसको सेलर कलेक्ट करता है। बजट के अंदर अगर कोई ओवरसीज़ फॉरेन रेमिटांस हो रही है तो उस पर टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स को इंक्रीज कर दिया, पाँच परसेंट से बीस परसेंट हो चुका है। सात लाख से ऊपर अगर पैसा बाहर भेजा जा रहा है तो उसके ऊपर ये टीसीएस लगेगा, लेकिन एजुकेशन और मेडिकल पर्पस के लिए ये टीसीएस नहीं लगेगा। ओवरसीज़ टूर पैकेज में ये जो सात लाख का थ्रेशोल्ड है, ऐसा कोई थ्रेशोल्ड नहीं लगा हुआ। ओवरसीज़ पैकेज अगर आप एक लाख रुपए का भी लेंगे तो उसके ऊपर भी बीस परसेंट का आपका टीसीएस कटेगा, ठीक है। लिबरलाइज्ड रेमिटांस स्कीम क्या होती है कि जो रेजिडेंट इंडियंस हैं वो ढाई लाख डॉलर पर ईयर, ये डॉलर के अंदर है, डॉलर पर, पर ईयर वो करंट या फिर कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन में बाहर भेज सकते हैं, ठीक है। इसको आरबीआई ने इंट्रोड्यूस किया था, ठीक है, फेमा एक्ट के अंदर। करंट अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी आपको पता होनी चाहिए, कैपिटल अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी आपको पता होनी चाहिए, तारापोर कमेटी की रिकमेंडेशन आपको पता होनी चाहिए, ठीक है।
ठीक। <clears throat> और इसी के अंदर एक और चीज़ भी गवर्नमेंट ने कही थी कि अगर कोई इंटरनेशनल क्रेडिट कार्ड के थ्रू भी पैसा यूज़ करता है तो उसके ऊपर भी यही आपका टीसीएस लगने वाला था। लेकिन अभी रिसेंटली आपके तीन या चार जून के आसपास भी एक न्यूज़ आई थी जिसमें गवर्नमेंट ने कह दिया था कि अभी इंटरनेशनल क्रेडिट कार्ड पे नहीं लगा रहे, तो उसका भी क्लियर नहीं है। अगर यूपीएससी पूछे तो आपको क्या आंसर देना होगा वो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि पेपर तो पहले ही बन चुके होंगे। ठीक, इस वाली चीज़ को आप इग्नोर कर सकते हैं। प्रोहिबिटेड ट्रांजैक्शन, जो हमारा फेमा एक्ट है, फेमा एक्ट के अंदर कुछ पर्पस को प्रोहिबिट कर रखा है, इन पर्पस के लिए आप रेमिटांस नहीं कर सकते, इंडिया से पैसा बाहर नहीं भेज सकते, जैसे कि trading in foreign exchange abroad, ठीक है, capital account remittance to black listed countries by FATF, FATF के द्वारा जो ब्लैक लिस्टेड कंट्रीज हैं आप उन वहाँ पे भी रेमिटांस नहीं भेज सकते, ठीक है। अगर कोई वो है, अगर किसी इंडिविजुअल या एंटिटी को टेररिज्म रिस्क की तरह आइडेंटिफाई किया हुआ है, आप उसको भी पैसा नहीं भेज सकते हैं, ठीक है, वहाँ पे भी पैसा नहीं भेज सकते। टीडीएस आपका टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स जो है वो आपकी इनकम के ऊपर लगता है। टीडीएस क्या होता है वो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। अगला टॉपिक हमारा internationalisation of rupee. International of internationalisation of rupee का मतलब होता है कि रुपी का ज़्यादा यूज़ होगा in cross border transaction. Cross border transaction अभी जब भी आप एक्सपोर्ट या इंपोर्ट करते हैं तो आपको फॉरेन करेंसी चाहिए होती है, मेजरली डॉलर के अंदर आपका ये एक्सपोर्ट और इंपोर्ट की पेमेंट हो रही होती है, ठीक है। अगर रुपी को इंटरनेशनल ट्रेड में एक्सेप्ट करने लगे तो इंडिया की डिपेंडेंस कम हो जाएगी डॉलर्स के ऊपर, ठीक है। तो इंटरनेशनलाइजेशन ऑफ रुपी का मतलब होता है लोकल करेंसी का क्रॉस बॉर्डर ट्रांजैक्शन के अंदर ज़्यादा यूज़ होना, इससे इंपोर्ट और एक्सपोर्ट प्रमोट होगा, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह कि इंडिया के अंदर कैपिटल अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी अभी पूरी तरह से नहीं है, ठीक है। याद करिए तारापोर कमेटी ने कुछ रिकमेंडेशंस दी थी, तारापोर कमेटी की रिकमेंडेशंस आपको पता होनी चाहिए। तो जब तक पूरी तरह से हम कैपिटल अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी नहीं अचीव कर लेते तब तक इंटरनेशनलाइजेशन ऑफ रुपी नहीं हो सकता। अभी लिबरलाइज रेमिटांस स्कीम के अंदर सिर्फ ढाई लाख डॉलर तक एक साल में भेजे जा सकते हैं। अगर किसी तरह से इंडिया का इंपोर्ट एक्सपोर्ट में रुपी एक्सेप्ट होने लग गया, इंटरनेशनलाइजेशन ऑफ रुपी हो गया, तो हमारी ट्रांजैक्शन कॉस्ट रिड्यूस हो जाएगी, हमारी फॉरेक्स को होल्ड करने की जो कॉस्ट है वो भी रिड्यूस हो जाएगी। अभी हमें फॉरेक्स मेंटेन करना पड़ता है ताकि हम अपने इंपोर्ट्स और एक्सपोर्ट को फाइनेंस कर सकें, लेकिन अगर रुपी से ही कर रहे हैं तो हमें फॉरेक्स ज़्यादा होल्ड नहीं करना पड़ेगा, तो कॉस्ट कम हो जाएगी। हमारे देश में एफडीआई इंक्रीज हो जाएगी और ease of doing business increase हो जाएगा। इन सारी चीज़ों से ट्रेड और इन्वेस्टमेंट भी इंक्रीज हो सकती है और देश में इकोनॉमिक ग्रोथ आ सकती है। लेकिन चैलेंजेस ये है कि आज की डेट में इंडियन रुपी की इंटरनेशनल डिमांड बहुत ही कम है, ठीक है, लिमिटेड डिमांड है। आ, हमारी कन्वर्टिबिलिटी स्पेशली कैपिटल अकाउंट में बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड है, ठीक है, और हमारा ट्रेड डेफिसिट बहुत ज़्यादा है। डीमोनेटाइजेशन जो हुई थी 2000 नोट की, ये भी एक चैलेंज बन के आ रहा है, हालांकि आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। इंडिया का मार्केट साइज़ अभी बहुत छोटा है और गवर्नमेंट बहुत ही एक्सेसिवली रेगुलेट करता है मार्केट को, ठीक है, बहुत ज़्यादा रेगुलेट करता है मार्केट को। तो यहाँ पे आपको फेमा एक्ट अच्छे से कवर करना है अलॉन्ग विद तारापोर कमेटी की रिकमेंडेशन। इस साल आप क्वेश्चन की उम्मीद कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। फेमा से पहले आपका फेरा हुआ करता था, तो दोनों के अंदर क्या डिफरेंस है ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। फिर उसके बाद आते हैं convention on migratory species. Convention on migratory species को हम बॉन कन्वेंशन के नाम से भी जानते हैं। उसकी अभी फोर्टीन्थ सीओपी हुई थी उज़्बेकिस्तान के समरकंड के अंदर। उज़्बेकिस्तान के समरकंड के अंदर ये मीटिंग हुई थी फरवरी 2024 के अंदर। थीम थी नेचर नोज नो बॉर्डर्स, क्योंकि माइग्रेटरी स्पीशीज़ का है वो तो बॉर्डर्स नहीं देखते, वो तो सीधा एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट करते हैं। इस मीटिंग के अंदर आपके कुछ आउटकम्स निकल के आए थे, वो आउटकम्स आप याद रखेंगे। एक तो एनिमल माइग्रेशन की एटलस को रिलीज़ किया गया था, ठीक है। Global partnership on ecological connectivity start की गई, central Asian flyway initiative start किया गया, central Asian mammal initiative start किया गया और great bustard in Asia action plan को स्टार्ट किया गया है, ठीक है। ये आपकी फरवरी के अंदर समरकंड के अंदर हुई है बॉन कन्वेंशन। बॉन कन्वेंशन 1979 के अंदर स्टार्ट हुआ था, ये यूएनईपी के अंदर आती है। इस बॉन कन्वेंशन के अंदर आपके दो अपेंडिक्स बने हुए हैं। एक अपेंडिक्स के अंदर उन माइग्रेटरी स्पीशीज़ को लिस्ट किया गया है जो कि एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर आती हैं। इन माइग्रेटरी स्पीशीज़ को आप हार्म नहीं कर सकते, इनको हार्म करने के ऊपर प्रोहिबिशन लगी है। अपेंडिक्स टू के अंदर उन उन माइग्रेटरी स्पीशीज़ को लिस्ट किया गया जो एंडेंजर्ड तो नहीं है लेकिन उनका कंजर्वेशन स्टेटस अभी फेवरेबल नहीं है, तो उनकी कंजर्वेशन को प्रमोट करना है और उनकी मैनेजमेंट करनी है, उसके लिए एग्रीमेंट करेंगी पार्टीज। इंडिया जो है वो भी सीएमएस की पार्टी है 1983 से। अभी फोर्टीन्थ मीटिंग आपके समरकंड उज्बेकिस्तान में हुई है, जो इसकी थर्टीन्थ मीटिंग थी वो गांधीनगर गुजरात में हुई थी और उसका मैस्कॉट था ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। याद करिए ग्रेट इंडियन बस्टर्ड अभी हमने कवर किया था। गुजरात के अंदर हमने एक बस्टर्ड सेंचुरी के बारे में बात की थी और उसके अंदर तीन तरह के बस्टर्ड देखे थे, lesser florican, great Indian bus great Indian bustard और आपके मैक्वीन बस्टर्ड। मैक्वीन बस्टर्ड, ये तीन तरह के बस्टर्ड हमें दे, दे, हमने देखे थे। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है वो हैवीएस्ट फ्लाइंग बर्ड है, ठीक है, और ये राजस्थान की स्टेट बर्ड भी है। थीम क्या थी हमारे गांधीनगर के अंदर जो हुई थी? ग्रेट इंडियन बस्टर्ड उसका मैस्कट था, याद रखना है। थीम थी migratory species connect the planet and together we welcome them home, ठीक है, इतनी बड़ी थीम हमने रखी थी, ठीक। अब इंडिया के अंदर कुछ मेजर सीओपीज हुई थी, आई डोंट थिंक कि ये आपको रटने की ज़रूरत है, ठीक है, एक बार नज़र मार लीजिएगा इसके ऊपर। Great Indian bustard, great Indian bustard आज की डेट में पाकिस्तान की तरफ माइग्रेट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये राजस्थान का स्टेट बर्ड है, कहाँ कहाँ पाया जाता है? राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका और Andhra Pradesh, arid and semi arid region में। इसको बहुत बड़ा थ्रेट है, इलेक्ट्रिक्यूशन से ऑलरेडी बताया था और इंटेंसिव एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस से, ठीक है। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड सेंचुरी आपको महाराष्ट्र के अंदर देखने को मिलेगी और आपकी बस्टर्ड सेंचुरी गुजरात के अंदर भी देखने को मिलती है। ये लार्जेस्ट फ्लाइंग बर्ड है, ओमनीवोरस होता है, इनफैक्ट ये अपॉर्चुनिस्टिक ईटर होता है। अपॉर्चुनिस्टिक ईटर का मतलब होता है कि अगर इसको इंसेक्ट मिल जाएंगे ये इंसेक्ट खा जाएगा, अगर इसको कोई और छोटा जानवर मिल जाएगा ये उसको भी खा जाएगा। ग्रासलैंड ग्रासलैंड रीजन की ये फ्लैगशिप स्पीशीज़ होता है, ठीक है। फ्लाईवेज, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी ने फ्लाईवेज पढ़े होंगे। फ्लाईवेज वो पाथवे होते हैं जिसको माइग्रेटरी स्पीशीज़ फॉलो करती हैं, माइग्रेटरी स्पीशीज़ फॉलो करती हैं। तो ये वो ज्योग्राफिकल एरिया है जो कि माइग्रेटरी बर्ड्स यूज़ करती हैं अपनी एनुअल साइकिल में, ठीक है। वो ब्रीडिंग कहीं और करती हैं, हॉल्टिंग कहीं और करती हैं और उनकी स्टेजिंग कहीं और होती है, ठीक है। नाइन फ्लाईवेज हैं, इन नाइन फ्लाईवेज में से तीन फ्लाईवेज इंडिया के ऊपर से होके जाते हैं, Central Asian flyway, East Asian flyway और East Asian East Africa flyway. Central Asian, East Asian और एशियन ईस्ट अफ्रीका, ये सारे के सारे फ्लाईवेज आपके स्टैटिक पोर्शन के ही हैं, ठीक है। तो इंडिया ने अभी रिसेंटली रैप्टर, रिसेंटली तो नहीं, थोड़ा सा टाइम हो चुका है, इंडिया ने रैप्टर एमओयू को साइन किया था। रैप्टर एमओयू के अंदर हम उन माइग्रेटरी बर्ड्स को कंजर्व करना चाह रहे हैं जो कि रैप्टर कैटेगरी के अंदर आती हैं, ठीक है। ठीक, तो रैप्टर बर्ड्स कौन सी होती हैं? These are migratory birds of prey, जो कि अफ्रीका और यूरेशिया में पाई जाती हैं, ठीक है। ये जो इंडिया ने रैप्टर एमओयू साइन किया था ये लीगली बाइंडिंग नहीं है, लेकिन बॉन कन्वेंशन के अंदर आता है। रैप्टर बर्ड्स वो होती हैं जो कि, जैसे अगर मैं वल्चर की बात करूं तो वल्चर क्या करता है, ये दूसरे जो डेड बॉडीज़ होती हैं उनके ऊपर फीस्ट करता है। आउल की अगर बात की जाए तो आउल भी दूसरे जानवरों के ऊपर फीस्ट करता है। ये कार्निवोरस बर्ड्स होती हैं, इनको रैप्टर्स कहा जाता है, रैप्टर्स कहा जाता है। तो जो रैप्टर एमओयू है ये किन रैप्टर्स के लिए, जो अफ्रीका और यूरेशिया में पाए जाते हैं, ठीक है। तो रैप्टर्स बर्ड ऑफ प्रे होते हैं, जैसे कि आपका आउल हो गया, वल्चर हो गया, हॉक हो गया, फैल्कन्स हो गए, ये कार्निवोरस होते हैं। अब क्योंकि इन्हें हमला करना होता है तो इनकी जो बीक होती है वो हुक्ड होती है, इनके फीट बहुत स्ट्रांग होते हैं, इनकी आईसाइट बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती है। ये इंडिकेटर स्पीशीज़ होती हैं और अपने फूड चेन के टॉप पर आती हैं, क्योंकि कार्निवोरस हैं इसलिए फूड चेन के टॉप पर आएंगी। अमूर फाल्कन का अभी पहली बार सेंसस कराया गया है, कहाँ पे किया है? मणिपुर के अंदर ये सेंसस हुआ है। अमूर फाल्कन अमूर फाल्कन दुनिया का लार्जेस्ट ट्रैवलिंग रैप्टर है, सबसे बड़ा रैप्टर जो एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करता है वो है, ठीक है। ये अमूर फाल्कन आपके साइबेरिया के अंदर ब्रीड करता है, इसकी जो ब्रीडिंग होगी वो साइबेरिया में होगी। जब साइबेरिया में विंटर्स में ठंड ज़्यादा होती है तो ये इंडिया की तरफ आ जाता है, और इंडिया में भी आप देखेंगे नागालैंड के पास एक लेक है, नागालैंड के पास एक लेक है जिसका नाम है दोयांग लेक। ये दोयांग लेक पर जाके वहाँ पे रेस्ट करता है, ठीक है। नागालैंड को falcon capital of the world भी कहा जाता है, आईयूसीएन स्टेटस इसका लीस्ट कंसर्न का है। तो ये विंटर्स में इंडिया के अंदर आता है, चाइना के अंदर आता है, ठीक। अब कुछ इन्फॉर्मेशन चीता, लेपर्ड और जैगुआर के बारे में। जो चीता होते हैं उनके शरीर पे स्पॉट्स होते हैं, लेकिन ये स्पॉट्स सॉलिड होते हैं। जैसे आप देख रहे हैं ना, ये पूरी तरह से ब्लैक स्पॉट यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। लेपर्ड की अगर बात की जाए तो लेपर्ड के स्पॉट इस तरह से होते हैं कि बीच में आपको बीच में आपको ब्लैंक स्पेस देखने को मिलेगा। जो जैगुआर होता है उसमें भी ये सर्कल बना होता है, लेकिन बीच में भी आपको एक डॉट देखने को मिलती है। इसको, इस पैटर्न को रोजेट्स कहा जाता है, इस पैटर्न को रोजेट्स कहा जाता है, रोजेट्स विद सेंट्रल स्पॉट। और ये वाला जो पैटर्न है ये रोजेट होता है विदाउट सेंट्रल स्पॉट।
रोजेट्स विदाउट सेंट्रल स्पॉट और ये है रोजेट्स विद सेंट्रल स्पॉट। और चीता के ऊपर आपके ब्लैक स्पॉट्स ही होते हैं, ठीक है। चीता वगैरह हम ऑलरेडी स्पीशीज इन न्यूज़ के अंदर कवर कर चुके हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आपकी जो बॉन कन्वेंशन थी, इसके अंदर state of the world's migratory species report को रिलीज किया गया था। इसके अंदर अभी इस टाइम पर आपको ये सारी चीज़ें याद करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ सीएमएस के अंदर ये रिपोर्ट रिलीज़ की गई है, आप वो देखेंगे, ठीक है। और इसी सीएमएस की जो सीओपी हुई थी, इसमें एक ग्लोबल पार्टनरशिप स्टार्ट की गई है इकोलॉजिकल कनेक्टिविटी के ऊपर। इकोलॉजिकल कनेक्टिविटी के ऊपर ये एक पार्टनरशिप है, तो इसके अंदर ढेर सारे लोग साथ में आके कुछ काम कर रहे होंगे। तो कौन-कौन लोग इस पार्टनरशिप में साथ आए हैं? इसमें government, NGOs, private sector as well as international organisation आई है, सीएमएस आई है यानी कि बॉन कन्वेंशन साथ में आई है, और यूएनईपी आई है। बॉन कन्वेंशन भी आपके यूएनईपी के अंडर ही आता है, ठीक है, तो इसीलिए इसको याद रखना आसान है, ठीक। अगली न्यूज़ है हमारे जो आर्कटिक रीजन है, आर्कटिक रीजन के ऊपर जो परमाफ्रॉस्ट थी, इस परमाफ्रॉस्ट में थॉइंग देखने को मिल रही है, यानी कि परमाफ्रॉस्ट मेल्ट होती हुई दिखाई दे रही है, मेल्ट होती हुई। तो परमाफ्रॉस्ट क्या होता है? परमाफ्रॉस्ट कोई भी ऐसी लैंड होती है जो कि दो या दो से ज़्यादा साल तक परमानेंटली फ्रोजन थी। कोई भी ऐसी लैंड जो कि दो या दो से ज़्यादा सालों तक परमानेंटली फ्रोजन थी, उसको परमाफ्रॉस्ट कहा जाता है, ठीक है। इसके अंदर मैं लैंड की बात कर रहा हूँ, ग्राउंड की बात कर रहा हूँ। तो आर्कटिक रीजन के अंदर जो लैंड थी वो मेल्ट होनी चालू हो रही है और ये खतरा लग रहा है कि उसमें से ढेर सारा टॉक्सिक वेस्ट निकल के आ सकता है, ठीक है। अब इसके अंदर जहाँ पे ये मेल्ट हुई है उस क्रेटर का नाम आप याद रख, याद रखेंगे, बातागाइका क्रेटर। बातागाइका क्रेटर आपके रशिया के फार ईस्ट में, रशिया के फार ईस्ट में आपका ये क्रेटर बना है। क्रेटर क्यों बना है? क्योंकि वहाँ पे जो लैंड थी जो परमानेंटली फ्रोजन थी वो लैंड थॉ होने लग गई, लैंड थॉ होने लग गई है, ठीक है। जो आपके परमाफ्रॉस्ट हैं वो कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? आर्कटिक में पाए जाएंगे, ग्रीनलैंड अलास्का में पाए जाते हैं, कनाडा, रशिया, यूरोप में पाए जाएंगे। तो जो भी आपके हायर लैटिट्यूड के रीजन है वहाँ पे ये पाए जाते हैं। और हमारी ग्लोब की 15% लैंड परमाफ्रॉस्ट के अंदर आती है, परमाफ्रॉस्ट के अंदर आएगी, ठीक है। क्या परमाफ्रॉस्ट क्रायोस्फेयर का हिस्सा होता है? बिल्कुल होता है। क्रायोस्फेयर के अंदर आपकी परमाफ्रॉस्ट भी जुड़ी होती है, मतलब क्रायोस्फेयर की जब हम बात करते हैं तो उसमें हम परमाफ्रॉस्ट को भी इंक्लूड करते हैं, फ्रोजन रिवर्स और ग्लेशियर्स को भी इंक्लूड इंक्लूड किया जाता है। क्यों हो रही है परमाफ्रॉस्ट की थॉइंग? तो आप सभी को लॉजिक पता है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, ग्रीन हाउस गैसेस की एमिशन हो रही है, ह्यूमन एक्टिविटीज़ इंक्रीज हो रही हैं, सोलर रेडिएशन की वजह से होती है, ठीक है। एक टर्म आपको मैंने बताई थी आर्कटिक एम्पलीफिकेशन। आर्कटिक एम्पलीफिकेशन का मतलब है कि ग्लोबल वार्मिंग ज़्यादा तेज़ी से इंक्रीज हो रही है आर्कटिक रीजन में as compare to regions at lower latitude. क्यों हो रही है? क्योंकि जो आर्कटिक था वो वहाँ पे आपको स्नो देखने को मिलती थी, स्नो कवर्ड थी, स्नो की एल्बिडो हाई होती है, एल्बिडो हाई होने की वजह से सनलाइट जो है वो रिफ्लेक्ट करके वापस चली जाती है।
लेकिन ग्लोबल वार्मिंग की वजह से स्नो मेल्ट हो रही है। स्नो मेल्ट होगी तो यहाँ पे पानी देखने को मिलेगा। पानी की स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी ज़्यादा होती है, इसके ऊपर सनलाइट पड़ती है तो वाटर उसको एब्जॉर्ब करके रख लेता है। तो पहले तो सनलाइट रिफ्लेक्ट होती जा रही थी, लेकिन अब वो हीट एब्जॉर्ब हो रही है, जिसकी वजह से ज़्यादा तेज़ी से हमें ग्लोबल वार्मिंग आर्कटिक रीजन में देखने को मिलती है। इसी को आर्कटिक एम्पलीफिकेशन कहा जाता है, ठीक है। ऑल्टर्ड वेजिटेशन की वजह से भी परमाफ्रॉस्ट की थोइंग हो रही है और वाइल्ड फायर्स की वजह से भी हो रही है, ठीक है। इंपैक्ट्स आप देख सकते हैं, जब लैंड डीफ्रीज होंगी तो लैंड के अंदर जो सी ओ टू एमिशन स्टोर्ड थी वो रिलीज होनी चालू हो जाएगी, ठीक है। नई नई डिजीज़ आने लगेंगी क्योंकि इस परमाफ्रॉस्ट के अंदर माना जा रहा है ढेर सारे बैक्टीरियाज और वायरसेस जो कि बहुत पुराने ज़माने में पाए जाते थे वो वहाँ पे अभी भी मौजूद हैं। तो अगर वो डीफ्रीज हो गई तो ये बैक्टीरिया और वायरस जो है वो रिलीज़ होने चालू हो जाएंगे। कंटेमिनेशन, सॉइल इंस्टेबल हो जाती है। मान लीजिए एक पूरी की पूरी लैंड है और ये लैंड पूरी फ्रोजन रहती थी, इसके ऊपर हम स्ट्रक्चर बना चुके हैं। अब अगर ये परमाफ्रॉस्ट लैंड जो है ये थॉ होने लग जाएगी तो ये सॉइल लूज होनी चालू हो जाएगी, सॉइल लूज होगी तो ये बिल्डिंग भी डैमेज हो सकती है, ठीक है। वाटर फ्लो, वेजिटेशन में चेंज आ जाएगा, फायर रिस्क इंक्रीज हो जाएंगे, सी फ्लोर का लेवल भी अफेक्ट होता है, ठीक है। फिर उसके बाद सुलीना चैनल हमें देखना है। सुलीना क्या है? सुलीना डेन्यूब रिवर की, डेन्यूब रिवर की एक डिस्ट्रीब्यूटरी होती है। तो इस न्यूज़ के लिए मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी ने जो रशिया और यूक्रेन की लड़ाई हुई थी आप सभी को उसके बारे में पता होगा। रशिया यूक्रेन की जब वॉर स्टार्ट हुई थी तो यूक्रेन स्टेपीज रीजन में पड़ता है और यू ये जो स्टेपीज ग्रासलैंड होते हैं इनको कहा जाता है wheat basket of the world, ठीक है। तो रशिया यूक्रेन की लड़ाई की वजह से यूक्रेन से ढेर सारा वीट जो अलग अलग रीजन में जाता था, जैसे आपका अफ्रीका हो गया, यूरोप हो गया, उस वीट की सप्लाई रुक गई। तो जिसकी वजह से पूरी दुनिया के अंदर वीट के, राइस के जो दाम थे वो दाम इंक्रीज़ होने लग गए। तो इसीलिए उस सप्लाई को स्टार्ट करने के लिए यूनाइटेड नेशंस और टर्की ने मिलके, यूनाइटेड नेशंस और टर्की ने मिलके Black Sea grain deal final करवाई थी between Ukraine and Russia. Russia और यूक्रेन के बीच में ये Black Sea grain deal final कराई थी। लेकिन ये जो डील थी, इस डील के अंदर ये बोला गया था कि ब्लैक सी के अंदर यूक्रेन के तीन पोर्ट हैं, ओडेसा, चर्नोमोर्स्क और पिवडेनी। ये पोर्ट्स के नाम आपको याद रखने हैं, डायरेक्टली पूछे जा सकते हैं कि किस देश के हैं ये, ओडेसा, चर्नोमोर्स्क और पिवडेनी। इन तीन पोर्ट से ग्रेन्स की सप्लाई को रशिया ने अलाउ कर दिया था, लेकिन बाद में रशिया ने इस डील से विड्रॉ कर लिया और ग्रेन की जो सप्लाई है वो फिर से रुक गई। तो ओडेसा, चर्नोमोर्स्क और पिवडेनी आपको याद रखना है। अब क्योंकि ब्लैक सी ग्रेन से तो सप्लाई नहीं हो पा रही वीट की और लड़ाई अभी भी कंटिन्यू होती जा रही है, तो इसीलिए एक दूसरा ऑल्टरनेटिव रूट अब ढूंढा जा रहा है। ये जो ऑल्टरनेटिव रूट है इसके अंदर क्या किया जाएगा, इसके अंदर यूक्रेन से जो सामान है हम क्या करेंगे, हम रोमानिया रोमानिया में रोमानिया में रोमानिया के थ्रू हम ब्लैक सी तक पहुंचने वाले हैं, ठीक है। रोमानिया के थ्रू हम ब्लैक सी तक पहुंचने वाले हैं। अच्छा, एक काम कीजिएगा, ब्लैक सी के चारों तरफ जो भी देश, जो भी कंट्रीज़ पड़ती हैं आपको वो पता होनी चाहिए। कैस्पियन सी के साथ जो कंट्रीज़ पड़ती हैं वो पता होनी चाहिए आपको। मेडिटेरेनियन सी के साथ जो कंट्रीज़ होती हैं वो पता होनी चाहिए आपको। इसराइल का मैप अच्छे से कवर करके जाना है। इसराइल के अंदर आपका Golan Height, Sea of Galilee, Dead Sea, ये सारे के सारे आपको पता होने चाहिए, ठीक है। इसराइल की जो डील्स हुई हैं वो डील्स भी आपको पता करके जानी है, बहुत ही हाई प्रोबेबिलिटी एरिया है। इसके साथ साथ इंग्लिश चैनल, नॉर्थ सी, ठीक है, ये आपको, ये भी आपको कवर करके जाना है, ठीक है। और रशिया का फार ईस्ट रीजन, रशिया का फार ईस्ट रीजन, ये भी आप अच्छे से कवर करके जाएंगे, ठीक। तो क्या किया जा रहा है, अब एक ऑल्टरनेट रूट फॉलो किया जा रहा है। इस ऑल्टरनेट रूट में हम डेन्यूब रिवर के थ्रू, डेन्यूब रिवर के थ्रू ब्लैक, जो ब्लैक वो है ब्लैक सी, ब्लैक सी तक पहुंचेंगे। और ये जो पूरा का पूरा रूट है ये रोमानिया से होके जाएगा। अब इसमें रशिया जिस एरिया को कंट्रोल करती है उसको बाईपास कर लिया जाएगा। तो इसमें जो चैनल यूज़ किया जा रहा है उसका नाम है Sulina channel. Sulina channel distributary है डेन्यूब रिवर की, तो इसी डिस्ट्रीब्यूटरी को यूज़ करके अब एक्सपोर्ट किया जाएगा, ठीक है। तो ये एक न्यू ट्रेड रूट होगा जो यूक्रेन को कनेक्ट कर देगा ब्लैक सी से विद इन रोमेनियाज बॉर्डर, रोमेनिया के बॉर्डर के अंदर अंदर डेन्यूब रिवर के थ्रू होगा। डेन्यूब रिवर यूरोप की सेकंड लॉन्गेस्ट रिवर है और जो फर्स्ट लॉन्गेस्ट रिवर है वो है वोल्गा, जो कि रशिया के अंदर पड़ती है। डेन्यूब रिवर का ओरिजिन जर्मनी के अंदर होता है और वो ब्लैक फॉरेस्ट से पास होती होती है आपके उधर चली जाती है, आ, क्या कहते हैं उसके अंदर, ब्लैक सी के अंदर ड्रेन कर जाती है, ठीक। अब कुछ नदियां हैं वो कहाँ पे ड्रेन करती हैं ये आपको पता होनी चाहिए। जैसे कि आपकी जो टेगस नदी है वो आपके अटलांटिक ओशन में ड्रेन करेगी। वोल्गा नदी कैस्पियन सी में ड्रेन करती है, तो सीवी याद रखना है, सीवी होता है ना, रेज्यूमे होता है, तो कैस्पियन में वोल्गा नदी होती है। डॉन नदी आपके अजोव सी के अंदर ड्रेन करेगी। ये आपका ब्लैक सी होता है पूरा का पूरा, ब्लैक सी के ऊपर आपको इस तरह से अजोव सी देखने को मिलेगी। अजोव सी के अंदर आपकी डॉन नदी जाती है, डॉन नदी जाती है। वैसे देखा जाए तो बहुत सारी बुक के अंदर लिखा जाता है डॉन, ड्नीपर और डेन्यूब, ये तीनों की तीनों ब्लैक सी में ड्रेन करती है। लेकिन अगर आप डिटेल में देखेंगे तो जो डॉन नदी है वो आपके अजोव सी के अंदर ड्रेन करती है, ठीक है। फिर उसके बाद ब्लैक सी के अंदर आपकी ड्नीपर और डेन्यूब नदी जाती है, एड्रियाटिक सी में पो जाती है, मेडिटेरेनियन में रो जाती है, ठीक है। Caspian, Volga, Azov, Don, Dnieper, Danube आपके ब्लैक सी के अंदर जाएगी, एड्रियाटिक के अंदर पो है, मेडिटेरेनियन में रोन है, अटलांटिक में आपकी ये नदी जा रही है, ठीक है। फिर उसके बाद नॉर्थ सी के अंदर यूएस ने अभी ड्रिलिंग स्टार्ट किया है, इसको हम पहले भी देख चुके हैं यूएस के अंदर, और यूएस ने नॉर्थ सी के अंदर ड्रिलिंग चालू की है। तो नॉर्थ सी कहाँ पे लाई करती है? नॉर्थ सी लाई करती है आपकी नॉर्वे, डेनमार्क।
Norway, Denmark, Germany, Netherland, Belgium और यूके के बीच में, ठीक है। नॉर्वे, डेनमार्क, नीदरलैंड, बेल्जियम और यूके के बीच में आपकी नॉर्थ सी लाई करती है, ठीक है। इंग्लिश चैनल, इंग्लिश चैनल एक तरह से कनेक्ट करता है नॉर्थ सी को अटलांटिक ओशन के साथ, ठीक है। तो मैप के अंदर आपको ये चीज़ भी अच्छे से कवर करनी है, ठीक है। तो नॉर्थ सी किस किस के बीच में लाई करेगी आपके? ग्रेट ब्रिटेन यानी कि UK, Denmark, Norway, Germany, Netherland, Belgium और इन्होंने फ्रांस भी लिखा है तो फ्रांस को भी आप इसमें ऐड कर लीजिए, फ्रांस का भी बॉर्डर आपके नॉर्थ सी में लगता है। तो Norway, Denmark, Germany, Netherland, Belgium, France और यूके। फिर से देखिए, Norway, Denmark, Germany, Netherland, Belgium, France, ठीक है, इन देशों के बीच में आपकी नॉर्थ सी लाई करती है और यूएस यहाँ पे ड्रिलिंग कर रहा है, ठीक है, नॉर्थ सी के अंदर। इंग्लिश चैनल आप देख चुके हैं। इंग्लिश चैनल दुनिया का बिजिएस्ट शिपिंग एरिया है, सबसे ज़्यादा शिप आपकी यहीं से ही जाती हैं, ठीक है। फिर इसके बाद मैंने आपको बताया था जो टेन डिग्री चैनल है वो अंडमान आइलैंड्स को निकोबार आइलैंड से सेपरेट करता है, टेन डिग्री चैनल। अच्छा, ये अभी हमने कवर नहीं किया। देखो इंडिया के अंदर आपको अंडमान एंड निकोबार देखने को मिलते हैं। जो अंडमान है वो अपने आप में तीन पार्ट्स के अंदर डिवाइडेड है, North Andaman, Middle Andaman, Southern Andaman. Southern Andaman के अंदर ही आपको पोर्ट ब्लेयर देखने को मिलता है, पोर्ट ब्लेयर देखने को मिलता है, ठीक है। अब ये आपका अंडमान रीजन है, ये आपका निकोबार रीजन है। अंडमान और निकोबार को सेपरेट किया जाता है टेन डिग्री चैनल से, ठीक है। फिर उसके बाद आपका यहाँ पे आपका एक सदर्न अंडमान पड़ता है, एक आपका लिटिल अंडमान पड़ता है। सदर्न अंडमान और लिटिल लिटिल अंडमान के बीच में आपका डंकन पैसेज आता है, डंकन पैसेज। तो ये दो आप याद रखेंगे, सदर्न अंडमान और आपके लिटिल अंडमान के बीच में आपका डंकन पैसेज आएगा, अंडमान और निकोबार के बीच में टेन डिग्री चैनल आता है। फिर मिनिकोय को मालदीव से सेपरेट करता है एट डिग्री चैनल और मिनिकोय को हमारे लक्षद्वीप से सेपरेट करता है नाइन डिग्री चैनल। तो एट नाइन टेन ऐसे याद रखिए, टेन डिग्री चैनल सेपरेट करेगा मिनिकोय को मालदीव से, मिनिकोय और मेन लक्षद्वीप को सेपरेट करता है नाइन डिग्री चैनल, अंडमान को निकोबार से सेपरेट करता है टेन डिग्री चैनल, साउथ अंडमान को लिटिल अंडमान से करता है डंकन पैसेज, डंकन पैसेज, ठीक। चलिए अब हम आते हैं अगली न्यूज़ के ऊपर। इन्वेजिव एलियन स्पीशीज़, जो हमने स्पीसीज इन न्यूज़ की थी उसके अंदर सारी इन्वेजिव स्पीशीज़ हमने एक साथ कवर कर ली थी। यहाँ पे आपका फिर से आ गया I P B E S. I P B E S ने इससे पहले एक्सटिंक्शन को लेकर रिपोर्ट की दी थी, है ना, फर्स्ट हाफ में हमने कवर किया था जो फर्स्ट वीडियो थी उसके अंदर। और I P B S ने इन्वेजिव एलियन स्पीशीज़ को लेकर भी रिपोर्ट दी थी। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है I P B S की? Intergovernmental science, intergovernmental science policy platform on biodiversity and ecosystem service. तो ये एक इंटरगवर्नमेंटल इंटरगवर्नमेंटल प्लेटफॉर्म बनाया हुआ है साइंस की पॉलिसी के लिए, और ये पॉलिसीज बनाई जाएंगी बायोडाइवर्सिटी और इकोसिस्टम सर्विसेज के लिए। इसने अभी रिपोर्ट दी थी इन्वेजिव एलियन स्पीशीज़ की, ठीक है। I P B S का हेडक्वार्टर आपके बॉन के अंदर पड़ता है। सी एम एस किया था आपने बॉन कन्वेंशन, वही वाला बॉन है जो जर्मनी के अंदर लाई करता है। तो इसने कहा कि सैंतीस हज़ार एलियन स्पीशीज़ हैं जिसमें से दस परसेंट आपकी इन्वेसिव है। सबसे ज़्यादा इन्वेसिव स्पीशीज़ जो है वो आपकी वाटर हाइसिंथ है, ठीक है, वाटर हाइसिंथ, लंटाना कमारा है, ब्लैक रैट है, हाउस माउस है और ब्राउन रैट है। ये सबसे बड़ी इन्वेसिव स्पीशीज़ होती हैं। कुनमिंग मॉन्ट्रियल का जो आपका टारगेट सिक्स है।
वो भी टारगेट सिक्स यही कहता है कि ट्वेंटी थर्टी तक हमें इन्वेजिव स्पीशीज़ की इन्वेजिव स्पीशीज़ को फिफ्टी परसेंट रिड्यूस करना है, ठीक है। What are the top biodiversity drivers, ये आपको रीड करने की ज़रूरत नहीं है। अब आपको इन्वेजिव स्पीशीज़ के नाम पता होने चाहिए, यहाँ पे भी देख लीजिए, लेकिन जो स्पीशीज़ इन न्यूज़ हैं उसके अंदर मैंने एक साथ आपको लिस्ट दी हुई है, सारे के सारे वहीं से ही दो तीन बारी रीड करके आप चले जाएंगे, ठीक है। केरला के अंदर करीबियन फॉल्स म्यूसल, ठीक है, इसने केरला के लोकल ऑयस्टर्स और क्लैम्स की पॉपुलेशन को लगभग वाइप आउट कर दिया है। लेक विक्टोरिया में आपका वाटर हाइसिंथ है, कहाँ पे है वो भले ही याद ना रहे, आपको ये याद रखना है कि ये इन्वेजिव स्पीशीज़ है। Caribbean false mussel, water hyacinth जो कि तिलापिया फिश को अफेक्ट कर रहा है, ठीक है, तिलापिया फिश को अफेक्ट कर रहा है। और भी होनी चाहिए थे, चलिए कोई नहीं, आप उस लिस्ट से कवर कर लीजिएगा, बहुत सारी इन्वेजिव स्पीशीज़ वहाँ पे आपको बताई हैं और कुछ भी पूछी जा सकती हैं, ठीक है। अब उसके बाद एक डेटाबेस बनाया गया है, डेटाबेस का नाम है ग्लोबल इन्वेसिव स्पीशीज़ डेटाबेस, ठीक है। 1998 से लेके 2000 तक ये डेटाबेस क्रिएट किया गया था और ये किसके किस प्रोग्राम के अंदर किया गया था, ये ग्लोबल इन्वेजिव स्पीशीज़ प्रोग्राम के अंदर किया गया था। ये डेटाबेस फ्रीली अवेलेबल है, यहाँ पे आपको इन्वेजिव स्पीशीज़ की सारी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक है, आपको देखने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, इस डेटाबेस को किसने प्रिपेयर किया था, कौन मैनेज करता है इस डेटाबेस को? ये डेटाबेस मैनेज किया जाता है आईयूसीएन के स्पीशीज़ सर्वाइवल कमीशन के अंदर। फिर से सुनिएगा, आईयूसीएन के अंदर एक कमीशन बनी हुई है, उस कमीशन का नाम है स्पीसीज सर्वाइवल कमीशन। इस कमीशन के अंदर एक ग्रुप बना हुआ है, उसका नाम है invasive species specialist group, ISSG। तो आईयूसीएन के स्पीशीज सर्वाइवल कमीशन के अंदर इन्वेजिव स्पीशीज स्पेशलिस्ट ग्रुप बना हुआ है, वो मैनेज करता है इस इन्वेजिव स्पीशीज के डेटा को, ठीक है। ये जो आईएसएसजी है, इन्वेजिव स्पीशीज सर्वाइवल ग्रुप, ये ग्लोबल रजिस्टर है इन्वेजिव स्पीशीज का कि वो किस तरह से इंट्रोड्यूस होती हैं, ठीक है। तो global register of introduced and invasive species, ये country wise country wise verified data देता है इन्वेजिव स्पीशीज़ का, ठीक है। जो स्पीशीज सर्वाइवल कमीशन है ये आपके ग्लैंड स्विट्जरलैंड के अंदर आती है और आईयूसीएन की रेड लिस्ट को ये मेंटेन करती है। तो आईयूसीएन जो आपकी रेड लिस्ट निकालती है उसको मेंटेन करने का काम स्पीशीज सर्वाइवल कमीशन का होता है, ठीक है। फिर उसके बाद ग्लोबल इन्वेजिव स्पीशीज़ प्रोग्राम की अगर बात की जाए तो इसके अंदर ढेर सारे लोगों ने इसको इस्टेब्लिश किया था। I don't think कि इतना आप याद रख पाएंगे, रीड करके चले जाइएगा, ठीक है। फिर इन्वेजिव स्पीशीज़ और कौन कौन सी हैं, हमारे कान्हा टाइगर रिजर्व में आपको लंटाना कमारा, पोजेस्टिमोन बेनघाल नेनिस <laughs> जैसे भी आप इसको प्रोनाउंस करें, ठीक है, इसको रीड करके जाएंगे आप। फिर गल्फ ऑफ मन्नार के अंदर आपको कैपाफाइकस एल्वा एल्वारिज्यू आपको देखने को मिलता है, कैपाफाइकस। ये एक तरह की सीवीड है, हर एक सीवीड कोरल रीफ को डैमेज करती है, सीवीड कोरल रीफ को डैमेज करती है।
Sea grass is food of dugong, उम्मीद करता हूँ आपको याद आ रहा होगा। सी वीड कोरल रीफ्स को डैमेज करती है। तो ये कैपाफाइकस अल्वारेजू, ये आपकी गल्फ ऑफ मन्नार के अंदर सी वीड है। केरला के अंदर आपको प्रोसिपिस जूली फ्लोरा, जिसको सीमाई केरुवेलम कहा जाता है, ये भी पाई जाती है, ठीक है। फिर प्रिकली पियर जिसको ओपुंशिया कहा जाता है, ये आपके नीलगिरीज में पाई जा रही है। तमिलनाडु में सेना स्पेक्टेबिलिस, आपके लुडविजिया पेरुविनिया वियाना, लगभग सारी की सारी मैंने आपको बताई हुई हैं। जो एलिफेंट के हैबिटेट्स होते हैं, जिनको जो एलिफेंट्स हैं वो स्वाम्प के आसपास जो ग्रासेस उगती हैं उनके ऊपर फीड करते हैं। अब ये जो लुडविजिया पेरू पेरुवियाना है ये उन स्वाम्प्स के अंदर उगना चालू कर देती है, तो एलिफेंट्स का खाना कम हो जाता है, तो इन स्वाम्प्स को वयाल्स कहा जाता है। लंटाना कमारा ऊपर भी देखा था। अकासिया मियन्सी जिसको वॉटल कहा जाता है, ये भी एक इन्वेजिव स्पीशीज़ है। फिर एक इन्वेजिव ट्री है जिसका नाम है कोनोकार्पस, कोनोकार्पस इन्वेजिव ट्री, ठीक है। ये एक एग्जॉटिक मैंग्रोव स्पीशीज़ है, बहुत तेज़ी से उगता है और ये जो हर्बीवोरस जानवर होते हैं वो इसको खा नहीं पाते, तो ये क्या करेगा, ये पूरे एरिया में खुद उगने लग जाएगा और जो वहाँ पे हर्बीवोरस चीज़ें उगती थी उनकी जो वो है उनकी ग्रोथ को ये हैम्पर कर देता है। जो हर्बीवोरस जानवर इस खाने को खाते थे वो इस इन्वेजिव स्पीशीज़ को डाइजेस्ट ही नहीं कर पाते, वो पैलेटेबल नहीं है, तो ये जानवर भी वहाँ पे मरना चालू हो जाते हैं। तो गुजरात में कोनोकार्पस इन्वेजिव ट्री हमें देखने को मिलेगा। कैरेट वीट जिसको वाइट टॉप या फिर कांग्रेस ग्रास भी कहा जाता है, वो भी इन्वेसिव स्पीसीज है, इसका नाम है पार्थेनियम ग्रास या फिर पार्थेनियम हिस्टेरोफोरस, ठीक है। अगली न्यूज़ हमारी माइक्रोप्लास्टिक की है। कोई भी प्लास्टिक जिसका साइज़ पाँच मिलीमीटर डायमीटर से कम होता है उसको माइक्रोप्लास्टिक कहा जाता है। माइक्रोप्लास्टिक आपके नेचुरली एनवायरनमेंट में भी पाए जाते हैं और आर्टिफिशियली भी ये बनाए जाते हैं, ठीक <clears throat> ठीक है। माइक्रोप्लास्टिक आपके कॉस्मेटिक और टेक्सटाइल इंडस्ट्री में यूज़ होते हैं, कमर्शियल यूज़ भी इसका बहुत ज़्यादा देखा जाता है। प्राइमरी माइक्रो प्लास्टिक वो होते हैं जिनको एक्चुअली में मैन्युफैक्चर किया जा रहा है किसी प्रोडक्ट में यूज़ करने के लिए, जैसे कि मैं माइक्रो प्लास्टिक बना रहा हूँ ताकि कॉस्मेटिक प्रोडक्ट में डाल सकूँ, ये प्राइमरी माइक्रो प्लास्टिक है। सेकेंडरी माइक्रो प्लास्टिक होते हैं जो कि एक बड़ी प्लास्टिक की बॉटल थी मान लेते हैं, और ये जो बड़ा प्लास्टिक का आइटम था ये धीरे धीरे ब्रेक डाउन करके छोटे छोटे पार्टिकल्स के अंदर डिवाइड हो गया, जिनका साइज फाइव फाइव मिलीमीटर से भी कम हो गया। तो ये फाइव मिलीमीटर नहीं होना चाहिए, ये फाइव माइक्रोमीटर होगा, ten raise to power six, ठीक है। ये फाइव माइक्रोमीटर है, इसको ten raise to power minus six होता है ये। तो माइक्रोप्लास्टिक का जो साइज़ है वो फाइव माइक्रोमीटर डायमीटर से कम होना चाहिए, माइक्रोमीटर नॉट मिलीमीटर। मिलीमीटर होता है ten raise to power minus three, ऐसे होता है ना, डेसी सेंटी मिली, डेसी होता है ten raise to power minus one, centi होता है ten raise to power minus two, milli होता है ten raise to power minus three, deci centi milli micro nano pico. Micro होता है ten raise to power minus six, nano होता है ten raise to power minus nine, pico होता है ten raise to power minus twelve, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं, ठीक। तो सेकेंडरी माइक्रोप्लास्टिक वो होते हैं जो कोई कोई प्लास्टिक आइटम है वो ब्रेक डाउन करके छोटे छोटे टुकड़ों में डिवाइड हो गया और उससे हमें माइक्रोप्लास्टिक मिल गया, ठीक है। तो break down of larger plastic item due to sun's radiation and ocean wave, ठीक है। अब छः मेजर पॉलीमर्स हैं जो कि आप याद रख सकते हैं। एक तो आपका पेट है, पॉलीइथाइलिन टेरेफ्थेलेट, ये एक पॉलीमर होता है। दूसरा आपका हाई डेंसिटी पॉलीइथाइलिन, जिसको HDPE कहा जाता है, हाई डेंसिटी पॉलीइथाइलिन। इसी का लो डेंसिटी का पॉलीइथाइलिन भी होता है। फिर आपका PS पॉलीस्टेरीन भी होता है, पॉलीस्टेरीन को PS कहा जाता है। PVC होती है आपकी पॉलीविनाइल क्लोराइड और PP होती है आपकी पॉलीप्रोपाइलिन, पॉलीप्रोपाइलिन, ठीक है। ये जो छह मेजर पॉलीमर्स हैं, ये दुनिया के अंदर जो ग्लोबल प्लास्टिक पॉल्यूशन होता है उसका 70% इन छह पॉलीमर से निकल के आता है। अब क्या होने लगा है आपके नॉर्थ पैसिफिक ओशन के अंदर, नॉर्थ पैसिफिक ओशन के अंदर ढेर सारा मरीन डेबरी कलेक्ट होना चालू हो चुका है। और इस वाले रीजन को नॉर्थ पैसिफिक में जहाँ पे ढेर सारा मरीन डेबरी कलेक्ट हो रहा है, इस रीजन को कहा जाता है Great Pacific Garbage Patch, Great Pacific Garbage Patch. तो यहाँ पे एक ट्रैश का वॉर्टेक्स बनता है, जो ये नॉर्थ पैसिफिक वाला रीजन है उसमें इस तरह से एक सी का वॉर्टेक्स बनता है। तो जितना भी आपका जो वेस्ट होता है, ढेर सारा वेस्ट इस तरह से ओशन करंट के थ्रू इधर तक आता है और फिर वो अंदर जाके यहीं पे रह जाता है। अब ये जो वॉर्टेक्स है उस मरीन डेबरी को बाहर नहीं आने देता, ठीक है। ये मरीन डेबरी कहाँ पे बन रहा है? आपके कैलिफोर्निया और जापान के बीच में। ये आपको याद रखना है। ये पैसिफिक ओशन की बात की जा रही है, अटलांटिक ओशन की बात नहीं की जा रही, ठीक है। ये जो जायर बनता है, ये जो आपका ये सर्कुलर वॉर्टेक्स टाइप की चीज़ बन रही है, इस जायर को क्या कहा जाता है? इस जायर को कहते हैं North Pacific sub tropical gyre, North Pacific sub tropical gyre, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए, सारे के सारे आपको करंट्स पता होने चाहिए, ओशन करंट्स को रिवाइज कर लीजिएगा अच्छे से, ठीक है। कहाँ पे वो मीट करते हैं, किस तरह से काम करते हैं, वो सब आपको पता होना चाहिए, ठीक। फिर उसके बाद एक रिपोर्ट पब्लिश हुई है, रिपोर्ट का नाम है प्लास्टिक ओवरशूट डे रिपोर्ट, और इसको अर्थ एक्शन रिलीज करता है, प्लास्टिक ओवरशूट डे रिपोर्ट, ठीक है। तो प्लास्टिक ओवरशूट का क्या मतलब होता है, प्लास्टिक ओवरशूट डे का क्या मतलब होता है, ये देखिए। तो हमारी एक वेस्ट मैनेजमेंट कैपेसिटी है, मान लीजिए हम वेस्ट मैनेज कर सकते हैं हंड्रेड यूनिट्स तक, ठीक है, हंड्रेड यूनिट तक। तो साल शुरू होने के बाद कितने दिनों के अंदर हम हंड्रेड यूनिट्स बना लेंगे? हंड्रेड यूनिट्स के बाद अगर आपने और वेस्ट जनरेट करना चालू कर दिया और प्लास्टिक आपने जनरेट करना चालू कर दिया, तो इस प्लास्टिक को हम मैनेज नहीं कर सकते। तो इसको कहा जाता है कि ये प्लास्टिक अब ओवरशूट हो चुका है, प्लास्टिक ओवरशूट हो चुका है। तो साल के जिस दिन में हम अपनी वेस्ट मैनेजमेंट कैपेसिटी जितना वेस्ट, प्लास्टिक वेस्ट जनरेट कर लेते हैं, उस दिन को कहा जाता है प्लास्टिक ओवरशूट डे, ठीक है, प्लास्टिक ओवरशूट डे। तो प्लास्टिक ओवरशूट डे कौन सा होता है? जुलाई 28 2023। यानी कि हम प्लास्टिक का जितना वेस्ट मैनेज कर सकते हैं उतना वेस्ट हम जनवरी से लेके 28 जुलाई तक ही जनरेट कर लेते हैं। उसके बाद जितना भी प्लास्टिक वेस्ट जनरेट हो रहा है हम उसको मैनेज ही नहीं कर पा रहे, ठीक है, उसकी इफेक्टिव मैनेजमेंट हो ही नहीं पा रही है। तो प्लास्टिक ओवरशूट डे क्या हो जाता है? ये वो पॉइंट है जब amount of plastic exceeds the global waste management capacity, ठीक है। और इसके अंदर जो कंट्री के मिसमैनेज्ड वेस्ट इंडेक्स होता है उसके बेसिस पर, उसके बेसिस पर ये plastic overshoot day report Earth Action ने ट्राई किया है। Earth Action, plastic overshoot day, Earth Action, ठीक है। आइसलैंड के अंदर सबसे ज़्यादा कंजप्शन होती है पर कैपिटा प्लास्टिक की, ठीक है। Highest yearly consumption per person जो है वो आइसलैंड के अंदर है। इंडिया में एक इंसान जितना प्लास्टिक यूज़ करता है उससे 24 टाइम्स ज़्यादा आइसलैंड के अंदर यूज़ होता है, ठीक है। मिसमैनेज्ड वेस्ट इंडेक्स की अगर बात की जाए तो सबसे टॉप पर मिसमैनेज्ड वेस्ट इंडेक्स, नाम से ही पता चल रहा है ना वेस्ट को कितना मिसमैनेज कर रहे हो, इसमें मोजाम्बिक सबसे ऊपर है और इंडिया चौथे नंबर पे आता है, इंडिया चौथे नंबर पे आता है, ठीक है। दुनिया के अंदर 12 ऐसे देश हैं, दुनिया के अंदर 12 ऐसे देश हैं जो कि 52% प्लास्टिक वेस्ट, मतलब जितना भी प्लास्टिक वेस्ट का मिसमैनेजमेंट होती है उसका 52% इन 12 देशों के अंदर होता है और उन 12 देशों के अंदर इंडिया भी आता है। ये एक बहुत ही ख़राब चीज़ है, ठीक है। तो प्लास्टिक वेस्ट की मिसमैनेजमेंट करने वाले 12 मेजर देशों के अंदर इंडिया भी आता है, ठीक। फिर उसके बाद आता है का आता है आपका earth overshoot day. Earth overshoot day का क्या मतलब होता है? हमारा जो एनवायरनमेंट है, हमारा एनवायरनमेंट जैसे जैसे हम रिसोर्सेज को कंज्यूम करते हैं, हमारा एनवायरनमेंट उन रिसोर्सेज को रीजनरेट करता रहता है, रीजनरेट करता, करता रहता है। मान लीजिए एनवायरनमेंट 100 यूनिट्स को रीजनरेट कर सकता है, ठीक है, और तो ओवरशूट डे के अंदर हम ये देखते हैं कि साल शुरू होने के बाद किस दिन तक हम 100 यूनिट्स रिसोर्सेज को कंज्यूम कर चुके हैं। ये जो यूनिट्स हैं इसको तो एनवायरनमेंट रीजनरेट कर देगा, इसके बाद जितनी भी आप रिसोर्सेज को कंज्यूम करेंगे वो एनवायरनमेंट रीजनरेट नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो ये हमारे एनवायरनमेंट को नेगेटिवली हार्म करता है। तो जितना ज़्यादा जल्दी अर्थ ओवरशूट डे आ जाता है उतना ही हमारे लिए वो नेगेटिव होता है। तो अर्थ ओवरशूट डे आपका 2 अगस्त चल रहा है, 28 जुलाई आपका प्लास्टिक ओवरशूट है, अर्थ ओवरशूट आपका 2 अगस्त चल रहा है। इसको ग्लोबल फुटप्रिंट नेटवर्क कैलकुलेट करता है, ठीक है। ये बताता है कि जो हमारी ह्यूमैनिटी की डिमांड है इकोलॉजिकल सर्विसेज और रिसोर्सेज की एक साल में, वो कब एक्सीड कर जाती है हमारे अर्थ के रीजनरेटिव कैपेसिटी को, ठीक है। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे आपके 5 जून को मनाया जाता है, ठीक है। इस बार की थीम है बीट प्लास्टिक। प्लास्टिक के ऊपर बहुत ज़्यादा काम किया जा रहा है, तो अगर आप कहीं से पढ़ना चाहें तो थोड़ा बहुत प्लास्टिक पॉल्यूशन के बारे में आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। आई डोंट थिंक कि यहाँ पे इस चैनल पे टाइम मिल पाएगा प्लास्टिक वेस्ट या फिर वेस्ट को पॉल्यूशन को कम कवर करने का, ठीक है। तो इसको प्लीज़ आप रीड कर लीजिएगा, ठीक है, इसको आप कवर कर लीजिएगा। फिर उसके बाद आपकी, ठीक है, ये सारे के सारे हम ऑलरेडी कर चुके हैं। प्रोजेक्ट रीप्लान आपको पता होना चाहिए। प्रोजेक्ट रीप्लान है reducing plastic in nature, reducing plastic in nature. ये जो प्रोजेक्ट रीप्लान है ये प्रोजेक्ट स्टार्ट किया था KVIC ने, खादी विलेज इंडस्ट्रीज कमीशन ने इसको स्टार्ट किया था। ये किस मंत्रालय में आती है? मिनिस्ट्री ऑफ MSME के अंदर आती है, मिनिस्ट्री ऑफ MSME के अंदर आती है। एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जो कि KVIC एक्ट के अंदर इसको बनाया गया था, MSME के अंदर आएगी आपकी KVIC, ठीक है। तो रीप्लान के अंदर KVIC क्या कर रही है? ये प्लास्टिक।
जो भी आपकी प्लास्टिक वेस्ट होती है उस प्लास्टिक वेस्ट को कलेक्ट करती है और कलेक्ट करने के बाद इसको सस्टेनेबल ऑल्टरनेटिव्स के अंदर कन्वर्ट कर रही है। सस्टेनेबल ऑल्टरनेटिव्स के अंदर प्लास्टिक वेस्ट को यूज़ करके पेपर भी बनाया जा रहा है। पेपर में 80 परसेंट आपके कॉटन का पल्प रखा जाता है, कॉटन पल्प रखेंगे और 20 परसेंट ये जो प्लास्टिक वेस्ट है उसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट के ट्रीट करके सॉफ्ट करके फिर उस प्लास्टिक वेस्ट को उसमें बनाया जाता है। और भी ऑल्टरनेटिव्स इसके अंदर बनाए जा रहे हैं। तो रीप्लान किसका इनिशिएटिव है? केवीआईसी का, जो कि ministry of micro small and medium enterprises के अंदर आती है, स्टैट्यूटरी बॉडी है ये, ठीक है। केवीआईसी का हेडक्वार्टर आपको मुंबई में देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद है आपका go glow litter partnership project. Glow litter partnership project, ये partnership project Norway government Norway government ने स्टार्ट किया है with IMO and FAO, IMO and FAO, ठीक है। इस ग्लो लिटर के अंदर हम मरीन प्लास्टिक लिटर को रिड्यूस करना चाहते हैं और इंडिया भी इस पार्टनरशिप का मेंबर है। तो ग्लो लिटर में आपको नॉर्वे, आईएमओ और एफएओ ये याद रखनी है, ठीक है। आईएमओ होती है आपकी international maritime organisation, international maritime organisation. International maritime organisation भी आपकी यूएन की स्पेशलाइज्ड एजेंसी है। तो अगर आप शुरुआत का लेक्चर देखेंगे तो उसके अंदर हमने इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन किया था, वो भी यूएन की स्पेशलाइज्ड एजेंसी है और आपके आईएमओ भी यूएन की स्पेशलाइज्ड एजेंसी होती है, जिसका हेडक्वार्टर आपको यूनाइटेड किंगडम के अंदर देखने को मिलेगा, ठीक है। अच्छा, ये यहाँ पे दिया भी हुआ है। तो इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन यूएन की स्पेशलाइज्ड एजेंसी है, हेडक्वार्टर आपके लंदन यूके के अंदर है। ये इंटरनेशनल शिपिंग के अंदर सेफ्टी और सिक्योरिटी को इंश्योर करने का काम करती है। इंडिया भी इसका मेंबर है, इंडिया इनफैक्ट इसका फाउंडिंग मेंबर है। मेंबर की जगह इसको यहाँ पे आप फाउंडिंग मेंबर लिख लेंगे, ठीक है। अच्छा, फाउंडिंग मेंबर है 1959 से। फिर उसके बाद आते हैं मारपोल। मारपोल कन्वेंशन को हम लंदन कन्वेंशन के नाम से भी जानते हैं, ये एक इंपॉर्टेंट है। मारपोल क्या करता है, मरीन पॉल्यूशन के लिए ये कन्वेंशन बनाई थी। तो जो हमारी शिपिंग होती हैं, जो शिपिंग, जो शिप्स होती हैं, शिप से जो पॉल्यूशन होता है उसको प्रिवेंट करने के लिए ये कन्वेंशन स्टार्ट की गई थी। इसको इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन ने स्टार्ट किया था, जिसका हेडक्वार्टर आपको लंदन यूके के अंदर देखने को मिलेगा, ठीक है। इंडिया भी मारपोल कन्वेंशन का एक सिग्नेटरी है, ठीक है। फिर उसके बाद आते हैं हम रेड टाइड। रेड टाइड को हम हार्गल, और सॉरी हार्गल नहीं, हार्मफुल एल्गल ब्लूम के नाम से भी जानते हैं। तो एल्गल ब्लूम आप सभी को पता है। तो रेड टाइड क्या होती है, रेड टाइड के अंदर आपके रेड कलर की एल्गी का ब्लूम हो जाता है। क्यों होगा? जब भी पानी के अंदर बहुत ज़्यादा आपके न्यूट्रिएंट्स पहुंच जाएंगे, फॉस्फोरस और नाइट्रोजन पहुंच जाएंगे, तो उससे एल्गल ब्लूम होता है। तो रीज़न इसका वही है। ये जो एल्गल ब्लूम है ये बहुत ज़्यादा टॉक्सिन प्रोड्यूस करते हैं जब ये पानी के अंदर बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। इस एल्गी को आप विजिबल आंखों से भी देख सकते हो क्योंकि ये अलग अलग कलर का होता है। तो ये जो आपके एल्गल ब्लूम होती है, ये जो रेड एल्गल ब्लूम है या फिर रेड टाइड है, ये रेड टाइड किन किन कंडीशंस में होगी?
ठीक है, जब न्यूट्रिएंट पॉल्यूशन ज़्यादा होगा, पानी का टेम्परेचर थोड़ा सा वार्म होगा तो ग्लोबल वार्मिंग की वजह से पानी का टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है। जब पीएच एल्कलाइन हो जाएगा और ऑक्सीजन लेवल कम हो जाएगा, तो ऑक्सीजन लेवल कम होता है तो आपका ये रेड टाइड यहाँ पे जनरेट होनी चालू हो जाती है। तो याद करिए केमिकल ऑक्सीजन डिमांड या फिर बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड जब इंक्रीज होगी तो उससे ओशन के अंदर डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन कम हो जाती है, डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन कम हो जाती है, तो वो भी एक रीज़न बन सकता है आपका। एडिक्वेट सनलाइट इसको चाहिए होती है, स्टैगनेंट वाटर के अंदर ये बनता है, ठीक है। तो ये ग्रीन, ब्लू, रेड, रेड और ब्राउन कलर के होते हैं। तो ह्यूमन एक्टिविटीज़ कौन कौन सी हैं जो कि रेड टाइड करती हैं? Agricultural run off, waste water discharge और इंडस्ट्रियल प्रोसेस, ठीक है। रेड टाइड आपकी हार्मफुल होती है, लेकिन आयरन फर्टिलाइजेशन आपकी एक पॉजिटिव चीज़ होती है। आयरन फर्टिलाइजेशन के अंदर हम क्या करते हैं, हम कोई वाटर बॉडी है, इस वाटर बॉडी में अगर ऑक्सीजन की कमी, मतलब फाइटोप्लैंक्टन्स की कमी हो रही है, फाइटोप्लैंक्टन्स क्या है? फाइटोप्लैंक्टन्स आपके प्राइमरी प्रोड्यूसर्स हैं जिसको हर्बीवोरस जू प्लैंक्टन्स खा सकते हैं, जू प्लैंक्टन्स, और इन जू प्लैंक्टन्स को फिशेस खा सकती हैं और इन फिशेस को बड़ी फिशेस खा सकती हैं। तो जो आपकी पूरी की पूरी फूड चेन है वो फाइटोप्लैंक्टन से स्टार्ट होती है। तो हम क्या करते हैं, हम वाटर बॉडीज़ के अंदर फाइटोप्लैंक्स फाइटोप्लैंक्टन्स की प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करने के लिए आयरन उसके अंदर इंट्रोड्यूस करना चालू कर देते हैं। ये जो आयरन की इंट्रोडक्शन होती है इससे फाइटोप्लैंक्टन्स की प्रोडक्शन स्टिमुलेट हो जाती है और उससे बायोलॉजिकल प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो जाती है। और जब देखो हम फाइटोप्लैंक्टन्स को क्यों इंक्रीज करना चाहते हैं, एक तो यहाँ से फूड चेन स्टार्ट होती है पहली चीज़। दूसरी चीज़ जो मेन रीज़न है आयरन फर्टिलाइजेशन करने का वो ये है कि जब फाइटोप्लैंक्टन्स की प्रोडक्शन स्टार्ट होगी, फाइटोप्लैंक्टन्स ऑटोट्रॉफ्स होते हैं जो कि फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं अपना खाना प्रोड्यूस करने के लिए खुद। तो ये फोटोसिंथेसिस जब करते हैं तो इनको CO2 चाहिए होती है, तो ये एनवायरनमेंट से उस CO2 को एब्जॉर्ब करते हैं और ऑक्सीजन बनाना चालू कर देते हैं। तो एनवायरनमेंट से अगर हमें कार्बन डाइऑक्साइड को सिक्विस्टर करना है, उसको कैप्चर करना है, तो हम आयरन फर्टिलाइजेशन करके फाइटोप्लैंक्टन्स की प्रोडक्शन इंक्रीज कर सकते हैं, जिससे एटमॉस्फेयर से CO2 की जो वो है सिक्वेस्ट्रेशन है, उसकी कैप्चर है, स्टोरेज है, वो इंक्रीज हो सकती है, ठीक है। <clears throat> आयरन फोटोसिंथेसिस करने में भी ज़रूरी होता है, एक ट्रेस एलिमेंट की तरह काम करता है। माइन्यूट आयरन भी होगा तो भी फोटोसिंथेसिस स्टार्ट हो सकती है, ठीक है। आयरन सी वाटर में इनसॉल्यूबल होता है, ठीक है, और ये फाइटोप्लैंक्टन्स की ग्रोथ में एक लिमिटिंग फैक्टर है, यानी कि अगर आयरन नहीं होगा तो फाइटोप्लैंक्टन्स ज़्यादा ग्रो नहीं करते, तो इसीलिए आयरन फर्टिलाइजेशन की जाती है फाइटोप्लैंक्टन्स की ग्रोथ के लिए, ताकि हम CO2 को सिक्वेस्टर कर सकें। अब क्लाइमेट इंजीनियरिंग का क्या मतलब होता है? क्लाइमेट इंजीनियरिंग के अंदर हम क्या करते हैं, क्लाइमेट के अंदर टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हैं क्लाइमेट से ग्रीन हाउस गैसेस को रिमूव करने के लिए, एटमॉस्फेयर से ग्रीन हाउस गैसेस को रिड्यूस करने के लिए। तो दो तरह की क्लाइमेट इंजीनियरिंग होती है, जो कि मैंने आपको जब हम एनवायरनमेंट की रिवीजन कर रहे थे तब भी मैंने आपको पढ़ाया था, Current Affairs में भी पढ़ाया था। क्लाइमेट इंजीनियरिंग दो तरह की है। पहला तो यह है कि आप CO2 को रिमूव ही कर दो, एटमॉस्फेयर से CO2 को रिमूव कर दो। दूसरा यह है कि आप अर्थ के ऊपर सोलर रेडिएशन को आने ही मत दो, सोलर रेडिएशन को आप रिड्यूस कर दो, ठीक है। तो ये कुछ तरीके होते हैं आपके, ठीक है। अच्छा देखो, जब हम एटमॉस्फेयर से CO2 को रिमूव करते हैं तो उसको क्लाइमेट इंजीनियरिंग बोल दिया जाता है, और जब आप सोलर रेडिएशन को अर्थ के ऊपर पहुंचने से रोकते हैं उसको सोलर जियो इंजीनियरिंग कह देते हैं, ठीक है। बेसिकली इन्होंने इसी के अंदर ये डिवीजन कर दिया। तो CO2 को रिमूव करेंगे क्लाइमेट इंजीनियरिंग। CO2 को रिमूव करने के लिए बायोचार का इस्तेमाल किया जा सकता है जो कि पायरोलिसिस से बनता है। पायरोलिसिस के अंदर क्या किया जाता है, इसके अंदर ऑर्गेनिक मैटर, जैसे कि आपका कोई भी बायोमास, ऑर्गेनिक मैटर को जब ऑक्सीजन की एब्सेंस में हाई टेम्परेचर पे बर्न किया जाता है, in the absence of oxygen high temperature of 500 degree Celsius और मोर बर्न किया जाता है, तो इस प्रोसेस को पायरोलिसिस कहा जाता है और इस प्रोसेस में बायोचार हमें मिलता है। तो जितना भी आपका ऑर्गेनिक मैटर है आप उससे बायोचार बना सकते हैं। बायोचार आपके CO2 के रिमूवल में मदद करता है, प्लस बायोचार सॉइल की फर्टिलिटी को भी इंप्रूव करता है। तो अगर कोई सॉइल एसिडिक हो गई है, अगर कोई सॉइल एसिडिक हो गई है तो वहाँ पे बायोचार डाला जा सकता है। बायोचार वाटर रिटेंशन में भी मदद करता है, ठीक है, वाटर रिटेंशन में मदद करेगा। और बायोचार का इस्तेमाल होता है एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट को इम्प्रूव करने के लिए, प्रोडक्टिविटी को इम्प्रूव करने के लिए, और सॉइल के अंदर जो आपके क्रॉप को डिजीज़ हो जाती है ये उन डिजीज़ को भी प्रिवेंट करने में मदद करेगा। दूसरा CO2 रिमूवल का तरीका होता है, CO2 को आप डायरेक्टली कैप्चर कर लो और उसको स्टोर कर लो। तो जो कार्बन कैप्चर एंड सिक्वेस्ट्रेशन के मेथड्स हमने पढ़े थे वो आप यहाँ पे रिवाइज करेंगे, इंपॉर्टेंट हैं, क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। आप सभी को मैंने कवर कराया हुआ है, आ, मतलब जो कोर्स के अंदर है उन्हें कवर कराया हुआ है, और जिसने नहीं कोर्स लिया वो आ, कवर कर ले इसको, ठीक है। अभी तो आपके पास टाइम है कवर करने का, ठीक है। वेदरिंग को एनहांस करके भी CO2 को कैप्चर किया जा सकता है, ठीक है। वेदरिंग को एनहांस करके, यानी कि जो आपकी रॉक्स होती हैं, कैसी रॉक्स, सिलिकेट रॉक्स, तो अगर आप सिलिकेट रॉक्स को ब्रेक करके उसको स्प्रेड कर देते हैं तो उसके अंदर CO2 को स्टोर किया जा सकता है। जो आपका सिलिकेट होता है, ठीक है, सॉइल के अंदर जो आपका सिलिकेट होता है ये CO2 के साथ CO2 के साथ रिएक्ट करता है, वाटर के साथ रिएक्ट करता है, और फिर उसके बाद वो बायकार्बोनेट बना देता है, ठीक है, बायकार्बोनेट बना देगा और सिलिकेट रेजिड्यू बना देगा, बायकार्बोनेट, बायकार्बोनेट। एक और टर्म यहाँ पे आप याद रख सकते हैं, ओलिवाइन। ओलिवाइन जो आपके सिलिकेट्स होते हैं, सिलिकेट्स में आपको ओलिवाइन भी देखने को मिलता है। एक सिलिकेट मिनरल का ही नाम होता है ओलिवाइन, जिसका फॉर्मूला होता है M G two S I four, M G two S I four, S I O four. अगर याद रहे तो ठीक, वरना ओलिवाइन टर्म आपको याद रखनी है, सिलिकेट रॉक्स के अंदर ये पाया जाता है। तो ये सिलिकेट रॉक्स वेदरिंग जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड को रिड्यूस कर सकती है। बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है ये, ठीक है। Solar geo engineering, solar geo engineering के अंदर हम क्या करते हैं, इसके अंदर हम सोलर रेडिएशन को अर्थ पे पहुंचने से ही रोकते हैं। तो इसमें हम क्या क्या कर सकते हैं, मरीन क्लाउड ब्राइटनिंग की जा सकती है। इसके अंदर क्लाउड को ब्राइट कर दिया जाता है। क्लाउड जितना ज़्यादा ब्राइट होगा उतना ज़्यादा वो सनलाइट को रिफ्लेक्ट करेगा और सनलाइट हमारे अर्थ पे नहीं आएगी। इससे ग्लोबल वार्मिंग को काउंटर किया जा सकता है।
दूसरा तरीका है स्पेस के अंदर मिरर लगा दो, मिरर जो है वो सोलर रेडिएशन को रिफ्लेक्ट कर देंगे और सोलर रेडिएशन दोबारा से स्पेस में चली जाएगी और वो अर्थ पे आएंगी नहीं। तीसरा तरीका है आपका stratospheric aerosol injection, very important, stratospheric aerosol injection. हम स्ट्रेटोस्फेयर में जाके, स्ट्रेटोस्फेयर में जाके एरोजोल को इंजेक्ट कर सकते हैं थ्रू एयर बलून्स या फिर प्लेन्स के थ्रू। ये जो एरोजोल हैं इनका इफेक्ट कूलिंग इफेक्ट होता है। जैसे आपके वॉल्केनिक इरप्शन जब होती है तो जब आपकी वॉल्केनिक इरप्शन होगी तो वॉल्केनिक इरप्शन से भी ढेर सारा एरोजोल निकलता है और वॉल्केनिक इरप्शन के बाद आपको कूलिंग इफेक्ट देखने को मिलता है। एक चीज़ का आप आंसर मेरे को देंगे, वॉल्केनिक इरप्शन के शॉर्ट टर्म में आपको क्या इफेक्ट देखने को मिलते हैं एटमॉस्फेयर के ऊपर और लॉन्ग टर्म में क्या इफेक्ट देखने को मिलते हैं आपको, ठीक है। तो जो स्ट्रेटोस्फेरिक एरोजोल इंजेक्शन है वो क्या करेगा, ये स्ट्रेटोस्फेयर के अंदर ये एरोजोल सस्पेंडेड पड़े रहेंगे, जब सनलाइट आएगी इससे टकरा के रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगी, इधर उधर वो बिखर जाएगी और सनलाइट हमारी अर्थ के ऊपर थोड़ी सी कम पहुंचेगी। तो इससे हम एल्बिडो को इंक्रीज कर देते हैं। ये सिमिलर है वॉल्केनिक इरप्शन की तरह ही, ठीक है। फिर national centre for coastal research, national centre for coastal research, ये मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज के अंदर आता है और ये शोर लाइन मॉनिटरिंग करता है। इसका हेडक्वार्टर, ये जो national centre for coastal research है, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस का ये एक अटैच्ड रिसर्च सेंटर है। इसका हेडक्वार्टर आपको national institute of ocean technology के अंदर देखने को मिलता है जो चेन्नई में है। याद करिए मत्स्य सिक्स थाउजेंड, मत्स्य सिक्स थाउजेंड जो कि अनमैंड सबमर्सिबल व्हीकल बनाया गया है डीप ओशन मिशन के अंदर, ऑलरेडी हम इसको कर चुके हैं। फिर आ जाते हैं ग्रे वाटर फुटप्रिंट के ऊपर। ग्रे वाटर फुटप्रिंट का मतलब ये होता है कि आपको कितना फ्रेश वाटर चाहिए to dilute pollutants to meet specific water quality, ठीक है। मान लीजिए आपके पानी के अंदर कुछ पॉल्यूटेंट्स हैं, ठीक है, ये जो पॉल्यूटेंट वाला पानी है हो सकता है कि ये पीने लायक ना हो, लेकिन अगर इसके अंदर हम ढेर सारा फ्रेश वाटर मिला दें तो इसके अंदर जो पॉल्यूटेंट की क्वांटिटी है वो डाइल्यूट हो जाएगी। डाइल्यूट होने के बाद हो सकता है कि वो उस स्टैंडर्ड में आ जाए, इसके अंदर जो पॉल्यूटेंट्स हैं वो इतने ज़्यादा डाइल्यूट हो जाएं कि अब ये जो पानी है ये पीने लायक हो जाए, इसको ग्रे वाटर फुटप्रिंट कहा जाता है, ठीक है। तो एक्वेटिक पॉल्यूशन का ये स्टैंडर्ड बताता है grey water footprint. Cultural eutrophication ये आप रीड कर लेंगे क्या होता है, ठीक है। ब्लू वाटर फुटप्रिंट क्या होता है? ब्लू वाटर फुटप्रिंट होता है कि हम सरफेस और ग्राउंड वाटर को कितना कंज्यूम कर रहे हैं, उसे ब्लू वाटर फुटप्रिंट कहेंगे, ठीक है। ये था आपका ग्रे वाटर फुटप्रिंट और ब्लू वाटर फुटप्रिंट है कि आप कितना सरफेस और ग्राउंड वाटर कंज्यूम कर रहे हैं। ब्लैक वाटर फुटप्रिंट क्या होता है? ब्लैक वाटर, जब भी आप काला पानी देखेंगे तो इंडस्ट्री आपके दिमाग में आ जानी चाहिए। तो जो भी पानी पॉल्यूटेड हो चुका है डोमेस्टिक और इंडस्ट्रियल वेस्ट की वजह से, उसको ब्लैक वाटर कहा जाएगा। जितना वॉल्यूम आप जनरेट कर रहे हैं वो आपका ब्लैक वाटर फुटप्रिंट हो जाएगा।
ब्लैक वाटर फुटप्रिंट, ठीक है। ग्रीन वाटर क्या होता है? ग्रीन वाटर होता है कि हम एग्रीकल्चर के अंदर कितना रेन वाटर को कंज्यूम कर रहे हैं, एग्रीकल्चर और फॉरेस्ट्री प्रोडक्ट्स के अंदर कितना ग्रीन वाटर, कितना रेन वाटर कंज्यूम हो रहा है। वर्चुअल वाटर फुटप्रिंट ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं, जिसके अंदर हमने वर्चुअल वाटर ट्रेड देखा था कि जो भी आपके गुड्स और सर्विसेज हैं जिनको बनाने में वाटर यूज़ होता है और आप इन गुड्स और सर्विसेज को आगे जाके ट्रेड कर देते हैं तो आप इनडायरेक्टली वाटर की ट्रेडिंग कर रहे हैं, उसको वर्चुअल वाटर फुटप्रिंट कहा जाता है। ग्रे वाटर किसको कहेंगे? जो आपका ब्लैक वाटर है वो डोमेस्टिक और इंडस्ट्रियल, डोमेस्टिक और इंडस्ट्रीज से निकला हुआ पॉल्यूटेड पानी है। ग्रे वाटर कौन सा होता है? ग्रे वाटर होता है आपके ऑफिसेज में जो पानी यूज़ हो चुका है, आपके डोमेस्टिक घरों के अंदर जो पानी यूज़ हो चुका है वो, लेकिन इसके अंदर टॉयलेट वाटर का कंटेमिनेटेड पानी नहीं होता, ठीक है। जैसे आपने थोड़े बहुत हाथ धो लिए, आपके बर्तन धुल गए, तो वो पानी आपके पीने लायक नहीं रहा, वो भी वेस्ट वाटर बन चुका है, लेकिन वो उतना वेस्ट नहीं है जितना ब्लैक वाटर है। ब्लैक वाटर में तो केमिकल्स भी होंगे, ठीक है। बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड उम्मीद करता हूँ आप सबको पता होगा, केमिकल ऑक्सीजन डिमांड और डिजॉल्व ऑक्सीजन डिमांड आपको पता होगी, ठीक है। ग्लोबल स्टॉक टेक रिपोर्ट ये यूएनएफसीसी ने इसको रिलीज़ किया था। ग्लोबल स्टॉक टेक आपको सीओपीज के अंदर पता होना चाहिए, United Nations Framework Convention on Climate Change में हमने इसको कवर किया हुआ है, ठीक है। अब जो इंपॉर्टेंट चीज़ आपको पढ़नी है वो है आपका ब्रिज टाउन इनिशिएटिव, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ब्रिज टाउन इनिशिएटिव को स्टार्ट किया गया है कि क्लाइमेट चेंज से फाइट करने के लिए बहुत सारे पैसों की ज़रूरत है, तो डेवलपिंग कंट्रीज़ ने इस इनिशिएटिव को स्टार्ट किया है ताकि उन्हें वो फाइनेंस मिल सके जिस फाइनेंस से वो क्लाइमेट चेंज को फाइट कर सकें, ठीक है। इस इनिशिएटिव को स्पीयर हेड कर रहा है बारबाडोस, बारबाडोस कंट्री, बारबाडोस जो देश है वो इसको स्पीयर हेड कर रहा है। तो ब्रिज टाउन आपके बारबाडोस इसको स्पीयर हेड कर रहा है, डेवलपिंग कंट्रीज़ का ये इनिशिएटिव है, ठीक है। इस इनिशिएटिव के अंदर ये जो ब्रिज टाउन इनिशिएटिव है ये डिमांड कर रहा है कि जो दुनिया की मल्टीलेटरल फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस हैं, ये मल्टीलेटरल फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस के अंदर ऐसे रिफॉर्म्स लाने चाहिए कि ये multilateral finance institutions finances provide करें क्लाइमेट चेंज और सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए, क्लाइमेट चेंज को रोकने के लिए और सस्टेनेबल डेवलपमेंट को प्रमोट करने के लिए, ठीक है। यूएनएफसीसीसी ये मैं कवर नहीं कर रहा हूँ, उम्मीद करता हूँ ये सब आपको पता होगा, ठीक है, नहीं तो एक बार आप इसको रीड करेंगे। फिर आपके इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी जो है उसने एक रिपोर्ट रिलीज़ किया, क्योंकि ये एनर्जी एजेंसी है तो रिपोर्ट कौन सी रिलीज़ करेगा, वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक ये रिलीज़ करने इसने रिलीज़ की है, ठीक है। इसके साथ साथ International Energy Agency, IRENA, United Nations Climate Change High Level Champions, इन्होंने एक और रिपोर्ट रिलीज़ किया जिसका नाम है Breakthrough Agenda report, Breakthrough Agenda report, ठीक है। जो आपकी इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी है 1974 में इसको ओईसीडी ओईसीडी कंट्रीज़ ने स्टार्ट किया था, जब एक ऑयल क्राइसिस आया था 1973 के अंदर, ऑयल क्राइसिस 1973 के अंदर आया था, उसके बाद आपकी इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी को स्टार्ट किया था। इंडिया ना तो ओईसीडी का मेंबर है ना ही इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का। ओईसीडी के मेंबर्स आप मेरे को बताएंगे, ठीक है। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी की रिपोर्ट्स एक बार आप इसको रीड करके जाएंगे, सबसे इंपॉर्टेंट है।
आ, सबसे इंपॉर्टेंट है एनर्जी आउटलुक रिपोर्ट, ठीक है। फिर इरीना एक रिपोर्ट रिलीज करता है। इरीना की फुल फॉर्म है international renewable energy agency. Report है इसकी energy progress report, energy progress report, ठीक है। ये मॉडर्न एनर्जी, मॉडर्न एनर्जी को सस्टेनेबल, रिलायबल और अफोर्डेबल बनाने के ऊपर ये रिपोर्ट रिलीज की जाती है। इरीना ये आपका इंटरनेशनल रिन्यूएबल एनर्जी एजेंसी है। ये आपके अबू धाबी के मसदर सिटी के अंदर इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलता है and India is a member of this. India international energy agency का मेंबर नहीं है लेकिन इसका है, ठीक है। सेंसस की अगर बात की जाए तो उसको ministry of home affairs conduct कराता है रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया के साथ, ठीक है। ये एक यूनियन सब्जेक्ट है, ठीक है। इसके अंदर एससी और एसटी का डेटा प्रोड्यूस किया जाता है। जो रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया है वो लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया भी कराता है, लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया को भी कंडक्ट करता है। पॉपुलेशन काउंट की अगर बात की जाए तो ऋग्वेदा के अंदर भी पॉपुलेशन काउंट की बात की गई है। अर्थशास्त्र के, कौटिल्या के अर्थशास्त्र में भी मेंशन है, अबुल फैजल की एन ए अकबरी के अंदर भी मेंशन किया गया है पॉपुलेशन काउंट का। पहली बार जो आपकी पॉपुलेशन काउंट की गई थी वो इलाहाबाद के अंदर एक सेंसस हुआ था, जेम्स प्रिंसेप ने कराया था। जेम्स प्रिंसेप ने अशोका की जो स्क्रिप्ट है उसको भी, उसको भी डिसाइफर किया था, ठीक है। ये आप बस एक बार रीड कर लीजिएगा, इसके अंदर बताने का कुछ ऐसा खास है नहीं और इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है, ठीक है। सेंसस को दो फेज़ में कराते हैं, एक फेज़ में हाउस लिस्टिंग की जाती है जिसको हाउसिंग सेंसस कहा जाता है, दूसरे में पॉपुलेशन इन्यूमरेशन कराई जाती है, ठीक है। सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस के अंदर ठीक है, इसको आप रीड कर लेंगे, ये भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इनफैक्ट यहाँ से पढ़ने के बजाय इसको आप कहीं और से एक बार रीड कर लीजिएगा, ठीक है। N P R, N R C, I don't think ये इतने इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। लाइफ स्टॉक सेंसस हम देख चुके हैं। क्लासिकल लैंग्वेजेस इन इंडिया, इसको मैंने जब इंडियन पॉलिटी रिवाइज किया था वहाँ पे आपका कवर कर रखा है, तो उम्मीद करता हूँ कि आप ये सारी कवर कर चुके होंगे। लैंग्वेज एटलस ऑफ इंडिया, इसको कौन पब्लिश करता है? रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया, ठीक है। फिर United Nation Population Fund state of world population report को एनुअली रिलीज करता है। वर्ल्ड की पॉपुलेशन का क्या स्टेटस है ये यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड इसको रिलीज करेगा, ठीक है। फिर उसके बाद आपका पीडीपी इनिशिएटिव आ जाता है। पीडीपी इनिशिएटिव को भी डेवलपिंग कंट्रीज ने स्टार्ट किया है, डेवलपिंग कंट्रीज ने स्टार्ट किया है, partners in population and development, ठीक है। डेवलपिंग कंट्रीज का इनिशिएटिव है, ठीक। मिशन परिवार विकास 2017, इसके अंदर परिवार के विकास के लिए ये मिशन स्टार्ट किया था ministry of health and family welfare ने, ministry of health and family welfare ने इसको स्टार्ट किया था। ये जो परिवार विकास है, ये जो कॉन्ट्रासेप्टिव्स होते हैं, कॉन्ट्रासेप्टिव कॉन्ट्रासेप्टिव्स के एक्सेस को इंक्रीज करना चाहता है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उन कॉन्ट्रासेप्टिव्स को यूज़ करें, फैमिली प्लानिंग के मेथड्स को यूज़ करें, ताकि जो पॉपुलेशन है वो पॉपुलेशन एक हेल्दी तरीके से डेवलप हो, हेल्दी तरीके से ये डेवलप हो, ठीक है।
फिर उसके बाद सारथी, सारथी क्या है? ये एक अवेयरनेस कैंपेन है। इसके अंदर व्हील्स पे मतलब कि व्हीकल्स के ऊपर जा जाके लोगों को फैमिली प्लानिंग की स्ट्रेटजीज बताई जा रही हैं और कम्युनिटी को सेंसिटाइज किया जाता है सारथी के अंदर, ठीक है। फिर उसके बाद आपकी national family planning indemnity scheme, not very important indemnity scheme, ठीक है। इंडेमनिटी स्कीम के अंदर क्या किया जाता है, मान लीजिए कोई इंसान स्टेरिलाइजेशन करा रहा है, स्टेरिलाइजेशन कराते टाइम अगर कोई कॉम्प्लिकेशन होती है या स्टेरिलाइजेशन फेल हो जाती है या फिर उस इंसान की डेथ हो जाती है, तो इन केसेस में उसको एक इंश्योरेंस प्रोवाइड किया जाता है इस स्कीम के अंदर, ठीक है। फिर उसके बाद compensation scheme for sterilization acceptors, जो भी स्टेरिलाइजेशन को एक्सेप्ट करेंगे तो इनको स्टेरिलाइजेशन प्रोसेस कराना पड़ेगा, प्रोसीजर अंडरगो करना पड़ेगा। उस प्रोसीजर की वजह से हो सकता है कि उनको छुट्टी लेनी पड़े, वो अपने काम पे ना जा सकें, तो उनको जो भी वेजेस का लॉस होता है वो लॉस इस स्कीम के अंदर कॉम्पनसेट कर दिया जाता है। ये ministry of health and family welfare की स्कीम है, not very important, not very important, ठीक है। फिर आता है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे, जिसको international institute for population sciences जो कि मुंबई के अंदर बेस्ड है वो कंडक्ट कराता है, ठीक है। ये आपके ministry of health and family welfare के अंदर आता है, ठीक है। अब ये जो डॉक्यूमेंट मुझसे शेयर किया गया था और जो स्टूडेंट्स कह रहे थे कि यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस आने के चांसेस होते हैं, ये पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट लगभग 12 से 13 घंटे का था, जिसको कम से कम टाइम में यहाँ पे मैंने आपका कवर कर दिया है। एंड आई थिंक जो आपकी बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी वो इसके अंदर आपकी कवर हो गई हैं। तो अगर आपने Current Affairs में कुछ भी नहीं किया तो कम से कम ये न्यूज़ आप ज़रूर करके जाएंगे, ठीक है। और all the best, I will try कि आपको और भी कुछ हेल्पफुल वीडियोस मैं प्रोवाइड करूं, ठीक है। लेकिन इतना तो आप करके जाएंगे। पॉलिटी, पॉलिटी मैपिंग जो मैंने आपको कराई थी, पॉलिटी मैपिंग और दूसरे Current Affairs, उसकी वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। बहुत ही शॉर्ट वीडियो रहेगी, एक्सप्लेनेशन कुछ नहीं, सिर्फ रिवीजन की हेल्प के लिए, ठीक है। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you.